हाँ जी बच्चा पार्टी, welcome to Doubtnut. कैसे हैं आप सब? हाँ जी, मुझे उम्मीद है कि आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे और इसके साथ साथ बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। कर रहे हैं ना? बिल्कुल कर रहे होंगे, क्योंकि आपके कमेंट्स देख के पता चलता है। हम्म, thank you so much आपके इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स के लिए। तो बच्चा पार्टी, मैं हूं विजयता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात करेंगे आज अपने नए चैप्टर के बारे में, क्योंकि इससे पहला वाला चैप्टर तो हम ऑलरेडी खत्म कर चुके हैं। हम्म, तो आज का कौन सा है हमारा नया चैप्टर? वनस्पति जगत, यानी कि plant kingdom, जिसके बारे में लास्ट चैप्टर में मैंने कहा था कि जो भी प्लांट के बारे में है, जो plant kingdom था, हम अपने नेक्स्ट चैप्टर में जिसके बारे में बात करेंगे, यही कहा था मैंने। तो वो सारी चीजें जो हमने वहां पे छोड़ दी थी कि अच्छा ये अगले चैप्टर में देखेंगे पूरे ब्रीफ में, तो इस चैप्टर में हम वही सब चीजें कवर करेंगे। ठीक है, ये देखो दिख रहा है ना यहाँ पे, ये जो हरा रंग है ये क्या है? ये कंट्रीब्यूट किया है हमारे फॉरेस्ट, जितने भी फॉरेस्ट एरियाज हैं वहां से कंट्रीब्यूशन आया है। और इस हरे रंग से हम क्या बोल सकते हैं, ये सब क्या है? plant kingdom है। हम्म, क्या है ये? plant kingdom है ये। ठीक है, तो ये जो ग्रीन कलर आ जाता है वो किसका कंट्रीब्यूशन होता है? प्लांट का होता है। ठीक है, जितने भी पादप हैं उन्हीं के कंट्रीब्यूशन से हरा रंग है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आह ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज है, देख लेना कि पादप जगत का जो वर्गीकरण होता है किस तरीके से किया जाता है। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज ये है कि जो वर्गीकरण यानी कि टेक्सोनॉमिक जो टेक्सोनॉमी वर्गीकरण है, ठीक है, वो क्या है? विज्ञान है जो जीवों के व्यापक विविधता के अध्ययन को आसान बनाता है। हम्म, यानी कि जो विविधता है, डाइवर्सिटी है, उसको पढ़ने में क्या करता है? हेल्प करता है। ठीक है, और क्या करता है ये? जीवों के विभिन्न समूहों के बीच अंतर संबंधों को समझाने में हमारी मदद करता है। मतलब जो अलग-अलग ग्रुप्स है ना, उनके बीच में क्या-क्या सिमिलैरिटीज है, हम्म, इसको समझने में क्या करता है? हमारी हेल्प करता है। ठीक, पादप जगत में प्रथम स्तर का वर्गीकरण कैसे होता है? पादप शरीर के अंदर परिवहन के लिए विशेष ऊतकों की उपस्थिति, फिर क्या आता है? बीज धारण करने की क्षमता, ठीक, और बीज के फलों के अंदर पाए जा, पाए जाने पर निर्भर करता है। ठीक है, चलो अब ये तो हो गया, लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि भाई वर्गीकरण की जरूरत क्यों पड़ी? हम्म, वर्गीकरण की जरूरत क्यों पड़ी? अगर हम इस वर्गीकरण की बात करते हैं तो इसकी जरूरत क्यों हुई? हम्म, तो चलो इसी को जानते हैं और समझते हैं कि ऐसी क्या जरूरत थी कि भाई हमें यहाँ पर वर्गीकरण की जरूरत पड़ गई पादप जगत में। हम्म, शुरू करें? चलो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान देना अच्छे से, because plant kingdom क्या है, बहुत अच्छा सा चैप्टर है, ठीक है, मार्क्स स्कोर करने वाला चैप्टर है और अच्छे से चीजें समझ में आ गई तो हो सकता है आप इस चैप्टर में अच्छा सा क्या कर लें, उसको क्या बोलते हैं, अपना पकड़ जमा लें, ठीक है ना। हम्म, तो भाई चलो यहाँ पे अगर हम पादप जगत की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम किसकी बात कर रहे हैं, वनस्पति जगत की बात कर रहे हैं, ठीक है। पादप जगत की बात कर रहे हैं मतलब वनस्पति, वनस्पति जगत की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई पादप जगत के आधार जो है, हम्म, जो पादप जगत आधार को हम यहाँ पे देखते हैं एक एक करके, क्या देखते हैं, इसके हिसाब से क्या हुआ था भाई, इसको पांच, इसको पांच वर्गों में बांटा गया था, पांच वर्गों में बांटा था, ठीक है। कौन से थे वो पांच वर्ग, आपको याद है जो हमने लास्ट क्लास में पढ़े थे? हाँ, थैलोफाइटा, थैलोफाइटा, हम्म, और कौन सा था? सेकंड था ब्रायोफाइटा, फिर क्या था? टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, फिर क्या था? जिम्नोस्पर्म, और लास्ट में क्या था? एंजियोस्पर्म, ठीक है, जिम्नोस्पर्म, ठीक है, और लास्ट में क्या था? एंजियोस्पर्म, ठीक है। हम्म, यही सब थी वो पांच चीजें, पांच वर्ग जिनके बारे में हमने बात करी थी, करेक्ट, बिल्कुल। अब यहाँ पे बहुत पहले मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि भाई ये इसी क्या इसी वे में क्यों है, हम्म, कि सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, थैलोफाइटा आता है, ठीक है, नंबर वन पे, नंबर टू पे ब्रायोफाइटा है, नंबर थ्री पे टेरिडो है, फिर जिम्नो है, और लास्ट में क्या है, एनजीओ है। क्यों? यहाँ पर ये क्वेश्चन आता है जो बहुत बार बहुत से बच्चों के दिमाग में भी आता है कि मैम ऐसा क्या रीजन है जो शुरुआत हम हमेशा थैलो, थैलोफाइटा से करते हैं और एंड हमेशा हम एंजियोस्पर्म्स पे करते हैं, क्यों होता है ऐसा? बताइए, किस किस को मालूम है? हाँ, फटाफट कमेंट्स में बताइए किस किस को मालूम है कि इसके पीछे का रीजन क्या है कि हम यहाँ से शुरू करके हमेशा यहाँ पे खत्म करते हैं। और इसके साथ साथ जो बीच के सीक्वेंस है इनको भी बिल्कुल छेड़खानी नहीं करते हैं इनके साथ हम, ये ऐसे ही चलते हैं। ठीक है, बताओ जल्दी से। ओके चलो मैं बताती हूँ। वो इसलिए क्योंकि यहाँ से क्या हो रहा है, चीजें एक हायर लेवल की तरफ जा रही हैं। क्या कर रही है? हायर लेवल की तरफ जा रही है। ठीक है, कि जो चीज इसमें नहीं है वो इसमें है, जो इसमें है, जो इसमें नहीं है वो उसमें है, उससे ज्यादा उसमें है, और सबसे ज्यादा जो डेवलप्ड है वो ये है। ठीक है, जो डेवलप्ड है, विकसित है, वो हमारे एंजियोस्पर्म्स है। ठीक है, तो ये बेसिक चीज है कि भाई शुरुआत हमेशा जीरो से लेके one two three four five से करके चलती है। हम्म, कि निम्न से लेके उच्च की तरफ आते हैं। निम्न, ठीक है, सबसे लोअर, उससे ऊपर, उससे ऊपर, उससे ऊपर, और ये सबसे ऊपर आ गया हमारा। जैसे जगत सबसे ऊपर होता है और जाति सबसे नीचे होती है, निम्न होती है जाति, और वो क्या होता है, उच्च होता है। वैसे यहाँ निम्न से शुरू होकर हम उच्च पर आते हैं। हम्म, चलो ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि भाई आ, इसके बाद क्या होगा, हाँ एक चीज और ध्यान रख लेना कि ये जो ब्रायोफाइटा होता है ये क्या होता है, जल स्थलचर होते हैं, है ना, जल स्थलचर। ठीक है, जल और स्थल दोनों पे रहते हैं ये। ठीक, टेरिडोफाइट्स को क्या बोलते हैं हम, सरीसृप बोलते हैं, सरीसृप। ठीक है, ओके। और जिम्नोस्पर्म्स को क्या बोलते हैं हम, हम्म, जिम्नोस्पर्म्स को जल्दी बताओ क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं हम अनावृत बीजी। ठीक है, अनावृत बीजी बोलते हैं। और एंजियोस्पर्म्स को क्या बोलते हैं हम, इनको बोलते हैं आवृत बीजी, जिसके बारे में अभी थोड़ी देर बाद हम चर्चा करेंगे। ठीक है, ओके। अब यहाँ पे बात आती है कि भाई ये सब तो ठीक है, लेकिन क्लासिफिकेशन किस आधार पर हुआ था इनका, हाँ, अब आगे हम उन्हीं को देखते हैं। ठीक है, तो ये क्या हुआ था, ये छह अलग-अलग प्रकार के होते हैं। ठीक है, जिस बेसिस पे क्लासिफिकेशन होता है, मतलब वर्गीकरण होता है इनका, ठीक है, किस बेसिस पे होता है, छह अलग-अलग प्रकार से होता है। छह अलग-अलग ऐसे टाइप हैं जिनको देख के हम कहते हैं अच्छा ये टाइप ये है, तो इसका मतलब इसमें ये खूबी है, ये ये है, अच्छा इसमें ये है तो इसका मतलब इसमें ये खूबी हो सकती है जो उसमें नहीं थी, तो इन सबको एक ग्रुप में रख दो। ऐसे सोच के अलग-अलग छह आधार हैं। ठीक है, उन छह चीजों के ऊपर हम इनको क्लासिफाइड करते हैं। चलो देख लेते हैं।
तो छह कौन से आधार हैं? सबसे पहले आता है हमारा कृत्रिम, हाँ कृत्रिम वर्गीकरण, ठीक है। फिर दूसरा क्या आता है हमारा? प्राकृतिक वर्गीकरण, ठीक है, प्राकृतिक वर्गीकरण, ठीक है। तीसरे नंबर पे क्या आता है हमारा? जाति वृत्तीय वर्गीकरण, ठीक है, जाति वृत्तीय वर्गीकरण। फिर इसके बाद क्या है? कोशिकीय, ठीक है, चौथा कोशिकीय, कोशिकीय वर्गीकरण, ठीक है। और लास्ट में क्या एक, और पांचवा क्या है हमारा? संख्यात्मक, संख्यात्मक वर्गीकरण, ठीक है। और लास्ट में क्या आता है हमारा? रसायन वर्गीकरण। कहाँ लिखे है रसायन वर्गीकरण को? चलो यहाँ लिख देते हैं, रसायन वर्गीकरण, ठीक है। तो ये क्या है? छह अलग अलग प्रकार हैं, करेक्ट, बिल्कुल ठीक है। तो ये छह जो प्रकार होते हैं इसके आधार पे क्या होता है, ये जो पादप होते हैं उनका वर्गीकरण होता है इन छह के आधार पे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात कृत्रिम वर्गीकरण की करते हैं तो इसमें क्या होता है, यहाँ पर हम पादपों की बाहरी संरचना को देखते हैं। हम्म लीनियस जी के हिसाब से क्या था, जो पुष्प की संरचना क्या थी कि भाई उसमें क्या है, पुमंग है, जायांग है, दल है, और क्या है, हाँ और क्या क्या थे, ठीक है। तो इसका मतलब इसमें क्या कर रहे हैं हम, जो बाह्य संरचना है यानी कि यानी कि बाहरी बाह्य संरचना को देखते हैं, जैसे कि पुष्प की संरचना, ठीक है, कि भाई पुष्प का रंग क्या है, इसका रंग क्या है, ठीक है, इसका आकार क्या है, इसका आकार क्या है, इसकी आकृति क्या है, ठीक है, इसकी पत्तियां कैसी हैं, पत्तियों के नंबर कितने हैं, ठीक है, पत्तियां, उसके नंबर, ठीक है। तो ये क्या है, कृत्रिम वर्गीकरण में हम ये सब देखते हैं। हम्म, चलो इसके बाद हमारे पास क्या आता है, फिर आता है प्राकृतिक वर्गीकरण। इसमें क्या करते हैं, इसमें हम जो बाह्य संरचना होती है वो तो देखते ही देखते हैं, लेकिन उसके साथ साथ क्या करते हैं, जो उसकी आंतरिक संरचना होती है, अंदर की संरचना होती है, उसके बारे में भी पढ़ते हैं, ठीक है। चलो वो देखते हैं। तो यहाँ क्या होता है कि भाई बाहर यानी कि जो बाह्य संरचना है प्लस जो आंतरिक है, ठीक है, आंतरिक संरचना, दोनों को देखते हैं हम, ठीक है। क्या कर रहे हैं, दोनों को देख रहे हैं। जैसे कि, जैसे कि क्या देखोगे आप, भ्रूण का विकास, हाँ भ्रूण का विकास देखोगे आप यहाँ पे, ठीक है, और शारीर देखोगे उसका, ठीक है, कि शारीर कैसा है उसका, ठीक है, और, और क्या देखोगे आप बताइए, अंदर का मतलब जो भी कुछ देखेंगे, ठीक, ओके। अब हम्म, मतलब भ्रूण के बारे में क्या देखेंगे कि भाई इसका जन्म कैसे हुआ, इसका जन्म कैसे हुआ भ्रूण के बारे में हम ये देखेंगे, ठीक है। फिर इसका शारीर देखेंगे अब कि शारीर कैसा है इसका, ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पे एक बात और जान लीजिए आप कि भाई जॉर्ज बेंथम, जॉर्ज बेंथम कौन थे बताइए? George Bentham and Joseph, Joseph Dalton Hooker, कौन थे ये? हम्म, कौन थे ये बताइए? ये आपका होमवर्क है, आप ये मुझे कमेंट में बताएंगे, नेक्स्ट क्लास में पूछूंगी मैं इसके बारे में कि ये दोनों कौन थे और मैंने यहाँ क्यों लिखा, ठीक है। पक्के से होमवर्क करके आना, क्योंकि आप कहते हो मैम होमवर्क नहीं देते हो ना, तो आज ये होमवर्क है, ठीक है। आप मुझे बताओगे कि ये दोनों कौन है, ठीक है, ठीक है। चलो उसके बाद आप कौन सा कलर उठाएं, चलो रेड उठाते हैं, ठीक है। ये दोनों वही थे जिन्होंने ये बताया था इसके बारे में, इतना टेंशन मत लो, <laughs> मत सोचो, ठीक है। चलो नेक्स्ट आता है जाति वृत्तीय वर्गीकरण।
यानी कि उसकी जाति के हिसाब से जो है यहाँ पे वर्गीकरण हो रहा है। उसके पूर्वजों को देखेंगे हम कि उसके जो पूर्वज थे वो कैसे थे, ठीक है। तो जो पूर्वजों वाले गुण हैं, क्या आज वो गुण उनके अंदर है कि हम उनको उसी कैटेगरी में रखेंगे? हाँ, ये चीजें देखेंगे हम, ठीक है। चलो, मतलब यहाँ जाति वृत्ति में क्या लिखेंगे कि मतलब जो पादप हैं, जो पादप हैं, ठीक है, पादपों में क्या हो रहा है, इनका यहाँ पे हम अध्ययन करेंगे, ठीक है, अध्ययन करेंगे, उनके पूर्वजों को देखेंगे, पूर्वजों को, ठीक है, कि जो जीवों के क्या है, जाति है, जीवों की जाति, ठीक है, उसका जो जाति संबंध जो होता है, जाति संबंध उसके आधार पर, ठीक है, उसके आधार पर चाहे वो क्या हो, आ, चाहे वो क्या हो, विकासीय संबंध हो, विकासीय संबंध या फिर समान टेक्सा, किसका, पूर्वजों का, ठीक है, पूर्वजों का क्या, समान, समान टेक्सा, ठीक है, तो इस बेसिस पे जातीय वर्गीकरण होता है, ठीक है। चलो, उसके बाद हमारे पास आता है कोशिकीय वर्गीकरण। अब कोशिकीय से तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ, हाँ, यानी कि कोशिका से मतलब है यहाँ पर, किससे मतलब है, कोशिका से। ये कलर दिख रहा है? हाँ दिख रहा है, ठीक है, कोशिका से संबंध है यहाँ पे इसका मतलब, ठीक है। यहाँ पर हम क्या देखेंगे, उसकी संरचना को देखेंगे, ठीक है, कि भाई वो संरचना एक कोशिकीय है या बहुकोशिकीय है, ठीक है, कि वो एक कोशिकीय है या बहुकोशिकीय, ठीक है, उसमें कोशिका भित्ति है या नहीं, कोशिका भित्ति, ठीक है, है या नहीं, ये सब हम किसमें देखेंगे, कोशिकीय वर्गीकरण में देखेंगे, ठीक है। चलो, फिर आता है संख्यात्मक वर्गीकरण। संख्यात्मक से क्या समझ रहे हो आप, जैसे कोशिकीय से क्या था, कोशिका, हाँ, संख्यात्मक से मतलब संख्या, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा भाई, यहाँ पर अलग अलग, यहाँ पर क्या होगा, अलग अलग पादप जो होते हैं, अलग अलग पादप, ठीक है, अलग अलग पादपों को क्या कर दिया जाता है, नंबर दे दिया जाता है, है ना। क्या होता है, नंबर दे दिया जाता है, नंबर दे देते हैं। ठीक है, क्या करते हैं, नंबर दे देते हैं पौधों की संख्या को। जैसे सपोज करो कि ठीक है, आज मैंने क्या किया, मैंने आज कोई भी एक्स पौधा है, ठीक है, मैंने इसकी खोज कर दी और मैंने बोला कि भाई ये जो पौधा है इसमें ये ये गुण है और इसको मैं नंबर वन देती हूँ। ठीक है, इसको हमने ए वन दे दिया। ठीक है, ठीक है, कुछ टाइम बाद आप में से कोई एक उठ के आता है और बोलता है मैडम देखो ये मैंने खोज कर दी है और देखो इसमें ये सारी क्वालिटी ए ए वन में था ना, ये सारी क्वालिटीज इसमें भी है। अब उसको मैं देखूंगी, अच्छा हाँ ये बात तो सही है, इसमें सारी क्वालिटी सेम है, तो क्या करेंगे हम कि ठीक है जब ये सारी क्वालिटीज सेम है तो ठीक है, यानी कि ये क्या हो गया, ए टू हो गया है। ठीक है, नाम वही है लेकिन नंबर चेंज हो रहा है। फिर कोई दूसरा आ रहा है आप में से, वो कह रहा है मैडम इसमें भी सेम चीजें हैं, तो हमने उसको क्या दिया, ए थ्री दिया। ठीक है, यानी कि उसकी संख्या में बदलाव आ रहा है सिर्फ। ठीक है, तो यहाँ क्या होता है, नंबर दे दिए जाते हैं जो कि अवलोकनीय गुण होते हैं, और ये क्या हो गया है, कंप्यू कंप्यूटीकरण। ठीक है, पहले तो ये हाथों से करना पड़ता था सब, अब क्या हो रहा है, कंप्यूटर ये सारा काम कर देता है। हम्म, ओके, चलो अब लास्ट में क्या बचता है हमारे पास, हमारे पास लास्ट में आता है रसायन वर्गीकरण। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है रसायन वर्गीकरण में बच्चा पार्टी हम क्या देखते हैं, यहाँ पर गुणसूत्र देखते हैं, यानी कि क्रोमोसोम्स को देखते हैं, गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम्स। ठीक है, क्रोमोसोम्स देखते हैं कि केंद्रक के अंदर, किसमें देखेंगे, केंद्रक। भाई अब जो क्रोमोसोम्स है वो केंद्रक में ही तो होते हैं, हाँ, तो किसमें देखेंगे हम, केंद्रक के अंदर देखेंगे कि भाई उनकी संख्या कितनी है, उनकी संरचना कैसी है। हम्म, तो ये सारी चीजें हम किसमें देखेंगे, एक केंद्रक के अंदर देखेंगे। ठीक है, ओके, तो यहां तक किसी को कोई डाउट है, सबको क्लियर कि ये अलग-अलग छह आधार क्या थे, कृत्रिम, प्राकृतिक, जाति, जातिवृत्तीय, कोशिकीय, संख्यात्मक और रसायन। ठीक है ना, यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है ना, सबको क्लियर है?
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। इसको देख के कुछ याद आ रहा है आपको? क्या है ये? हम्म, क्या है ये बताइए? अरे भाई देखा होगा आपने, जहाँ पे खूब सारा पानी इकट्ठा हो जाता है ऐसे, मतलब उसके ऊपर ये हरा हरा सा तैरता रहता है, देखा है ना आपने? हाँ, नहीं देखा क्या? बताओ, देखा है ना? हम्म, तो ये वही है। देखो इसको गौर से देखो, गौर से देखिए इस चेहरे को। चेहरा है कहीं चेहरा इसमें? है भाई, बहुत सारे चेहरे हैं, बहुत सारे चेहरे हैं इसमें। ये हमारी क्या है? एल्गी है, ठीक है। ये क्या है? हमारी एल्गी है, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं क्योंकि हम इसी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले, लेकिन उससे पहले एक और चीज, एक और चीज देख लेते हैं हम यहाँ पर कि भाई पादपों का वर्गीकरण, उसको देख लेते हैं इसको पढ़ने से पहले, ठीक है। पादपों का वर्गीकरण हमने ऑलरेडी देख लिया, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा और समझते हैं उसको, उसके बाद हम आएंगे अपने शैवाल के ऊपर। तो सबसे पहले क्या आएगा भाई? थैलोफाइटा, थैलोफाइट, ठीक है, नंबर वन हो गया। हाँ, दूसरा क्या आ गया भाई? ब्रायोफाइट, ठीक है। तीसरा क्या आएगा? टेरिडोफाइट। तीसरा क्या आ गया? टेरिडोफाइट, ठीक है। फोर्थ क्या है हमारे पास? जिम्नोस्पर्म्स। और फिफ्थ क्या है? एंजियोस्पर्म्स। हाँ, जिम्नोस्पर्म। और सिक्स क्या है? एंजियोस्पर्म, ठीक है। तो ये छह है हमारे पास, ओ, पांच है हमारे पास। जो पादप है उसको इनकी क्वालिटीज के हिसाब से, जो अभी हमने पढ़ी है क्वालिटीज, उन क्वालिटीज के हिसाब से हमने पांच में रख दिया है इनको, ठीक है। चलो अब यहाँ पर थैलोफाइटा क्या होते हैं हमारे? शैवाल होते हैं, ठीक है, जो हमने अभी अभी क्या किया, देखा था। ब्रायोफाइटा क्या होते हैं ये?
जल स्थलचर होते हैं, जल और स्थल दोनों में मजे से रह सकते हैं। हम्म, टेरिडोफाइटा क्या होते हैं? ये सरीसृप होते हैं, पादप जगत के ये सरीसृप होते हैं और ये पादप जगत के उभयचर होते हैं, ठीक है। जिम्नोस्पर्म्स क्या होते हैं? ये अनावृत बीजी, ठीक है। और एंजियोस्पर्म्स क्या होते हैं? आवृत बीजी, ठीक है, करेक्ट, बिल्कुल। ये ऑलरेडी अभी हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। चलो अब इनके कुछ कैरेक्टर्स देखते हैं। आ, ओके, अगर हम आवास की बात करते हैं, मतलब इनके रहने की जगह, यानी कि इनका हैबिटेट क्या है, ठीक है। तो आवास क्या है इनका? इनका हो गया भाई जल, ठीक है। इनका क्या हो गया? जल। इनका क्या होगा? जल और स्थल दोनों होगा, जल और स्थल, ठीक है। और इनका क्या होगा? हाँ, ये क्या होंगे? जल में नहीं होंगे, ये सिर्फ स्थल में होंगे, ठीक है, ये सिर्फ स्थल में होंगे। और लास्ट में एंजियोस्पर्म्स में क्या होगा? ये भी जल में नहीं होंगे, सिर्फ स्थल में होंगे, ठीक है, ओके। अब यहां पर एक चीज है कि ये दोनों जो क्या होते हैं, मैंने बताया था ना कि सबसे पहले ये क्यों है, फिर ये क्यों है, फिर वो क्यों है, वो क्यों है, वो क्यों है, क्यों हम एक लोअर से हायर लेवल की तरफ जा रहे हैं इसलिए। तो ये क्या है? निम्न आ, आ, क्या है ये? निम्न वर्गीय, निम्न वर्गीय जगत, ठीक है, ओके, सॉरी पादप, निम्न वर्गीय पादप। क्या है ये? निम्न वर्गीय पादप, ठीक है। बाकी ये जो तीनों हैं, ये तीनों क्या है? ये उच्च वर्गीय पादप हैं, ठीक है। क्या है ये? उच्च वर्गीय पादप है ये, ठीक, ओके। चलो अब आगे देखते हैं, इनमें क्रिया होती है भाई, कौन सी क्रिया होती है? परागण की क्रिया होती है। परागण क्या होता है? हाँ, क्या बताया था परागण क्या होता है भाई? जो नर युग्मक होता है उसका मादा युग्मक तक पहुंचना, उसका स्थानांतरण, ठीक है, मादा के शरीर पर क्या होता है? परागण होता है, ठीक है। तो जो परागण परागण क्रिया होती है वो यहाँ पर क्या होती है, यहाँ पर जल के माध्यम से होती है, जल के माध्यम से, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रही है, जल के माध्यम से हो रही है। और यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर ये वायु भी हो सकती है, कीट भी हो सकता है, ठीक है, और कोई पक्षी भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब हो सकते हैं, ठीक है, ओके, यहाँ तक क्लियर सबको। अच्छा एक और चीज समझ लो, अनावृत बीजी और आवृत बीजी। तो भाई अनावृत यानी कि अ मतलब नहीं, आवृत मतलब आवरण, ठीक है, मतलब नहीं है इसका आवरण, किसका, बीज का। यहाँ पर अगर कोई बीज है तो उसका आवरण क्या है, नहीं है, इसका मतलब उसके बीज के ऊपर अंडाशय की जो परत होती है वो अंडाशय का जो आवरण होता है वो नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आ, ये जो पादप होते हैं उनमें क्या होता है, अंडाशय का अभाव होता है, ठीक है। और वही आवृत बीजी मतलब जो बीज है उसके ऊपर आवरण मौजूद है। लास्ट जो हमने चैप्टर पढ़ा था उसमें भी जब plant kingdom के बारे में मैंने बताया था तो आपको आम का एग्जाम्पल दिया था कि भाई अगर ये एक आम है, ठीक है, तो आम के अंदर क्या होता है, बीज होता है, ठीक। तो ये जो बीज है, ठीक है, और ये क्या है, उसका आवरण, यानी कि उसका अंडाशय है ये, ठीक, और ये क्या है, उसका बीज है, ठीक। तो इसका मतलब आम क्या है, आम आवृत बीजी है कि उन बीज के बाहर आवरण मौजूद है, ठीक है, ओके। और इसका एग्जाम्पल क्या दिया था भाई हमने, साइकस, ठीक है, चीड़ हो गया, हाँ ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने शैवाल की, जो कौन था हमारा सबसे पहला, शैवाल की बात करते हैं, थैलोफाइटा, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। तो ये हमारे थैलोफाइटा साहब हैं, देख लो, ये ऐसे दिखते हैं हरे हरे से। हंड्रेड परसेंट कह रही हूँ कि अगर आपको कहीं भी ये दिखते होंगे ना तो आप इनको देख के ऐसे कर लेते हो, हाय रे क्या, क्या हो रखा है ये, है ना, काई जमी हुई है, ऐसे कह देते हो कि खराब हो रखा है, गंदा हो रहा है ये। हम्म हम्म तो ठीक है, चलो अब क्या करते हैं, ये क्या होते हैं, क्लोरोफिल युक्त होते हैं ये, इनमें क्या मौजूद होता है, क्लोरोफिल होता है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये क्लोरोफिल इनमें मौजूद होता है, ठीक। इनकी बॉडी क्या होती है, सरल होती है, ठीक है, और थैलॉइड जैसी इनकी बॉडी होती है, थैलॉइड, ठीक है। और क्लोरोफिल है, इसका मतलब ये अपना खाना खुद बना रहे हैं, है ना। इसका मतलब क्या बोलेंगे हम इन्हें, स्वपोषी हैं, ठीक है। इसका मतलब ये स्वपोषी है। और ये जो मुख्यतः है, मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं ये? ये मुख्यतः जलीय। अब कौन से ये पाए जाते हैं? अलवणीय जल और समुद्री जल दोनों में, ठीक है, जीव, ठीक है। ये कहाँ मिल रहे हैं हमको? अलवणीय जल में मिल रहे हैं और समुद्री जल में मिल रहे हैं, ठीक है ना, ठीक है। चलो फिर ये क्या होता है कि भाई ये अन्य आवास जैसे नमयुक्त, नमयुक्त, ठीक है, आ, नमयुक्त जैसे कि, जैसे कौन हो सकते हैं? पत्थरों, हाँ, आ, पत्थरों, लकड़ी और, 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 और नम मिट्टी में पाए जाते हैं। जहां भी मॉइस्चर मौजूद होगा, जहां भी मॉइस्चर मौजूद होगा, ये वहां पे आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे। देखा है पत्थरों के ऊपर काई जम जाती है, देखा है ना आपने बारिश में? हाँ, घर की दीवारों पे भी काई जम जाती है, देखा है ना। तो जहां पे भी मॉइस्चर होगा वहां ये जम जाएंगे, ठीक है। पत्थरों के ऊपर भी, लकड़ी के ऊपर भी, लकड़ी के ऊपर भी जमती है काई जब बहुत दिन में पानी में पड़ी रहती है तो, ठीक है, और मिट्टी में भी, ठीक है। ओके चलो आगे देखते हैं। ओके, अब उनमें से कुछ ऐसे कवक होते हैं, कैसे? अ, जो कि जैसे, अ, लाइकेन, ठीक है, कवक जैसे लाइकेन में, कवक जैसे लाइकेन, ठीक है, और प्राणियों में, हाँ, और प्राणियों के संगठन, प्राणियों के संगठन भी पाए जाते हैं।
जैसे कि एग्जाम्पल क्या हुआ इसका? हाँ, इसका एग्जाम्पल हुआ स्लॉथ रीछ, ठीक है, स्लॉथ रीछ मतलब सफेद रंग का एक रीछ होता है जिसके ऊपर ये क्या होती है, ये पाई जाती है शैवाल, ठीक है, कहीं ना कहीं उसकी बॉडी के ऊपर ऐसे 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 मिल जाएगी आपको हरे रंग में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो शैवाल का जो माप होता है, हम्म, अगर उसके माप की बात करते हैं और आकार की बात करते हैं तो जी शैवाल का जो माप तथा आकार दोनों में क्या होती है, बहुत ज्यादा भिन्नता होती है, ठीक है। क्या है? भिन्नता, विभिन्नता, ठीक है, बहुत ज्यादा विभिन्नता होती है। हम्म, ये क्या होते हैं, ये कॉलोनी है, ठीक है, ये क्या होता है, कॉलोनी होते हैं, कॉलोनी है, कॉलोनी है, जैसे कि, हाँ, जैसे कि अलग कलर से लिखते हैं ताकि दिखाई दे, वॉलवॉक्स, हाँ वॉलवॉक्स, ठीक है, जैसे कि वॉलवॉक्स, ओके, तथा तंतुमयी, कॉलोनी कौन सा हो गया, वॉलवॉक्स, ठीक, और तंतुमयी, तंतुमयी, तंतुमयी कौन से हो गए तंतुमयी, हम्म, यूलोथ्रिक्स हो गए, यूलोथ्रिक्स, और कौन सा हुआ, और कौन सा हुआ, स्पाइरोगायरा, हाँ स्पाइरोगायरा हो सकते हैं, ठीक है, ओके। अब इनमें से कुछ ऐसे शैवाल होते हैं, इनमें से कुछ ऐसे शैवाल होते हैं जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल लें तो कैल्प शैवाल, जैसे कि कैल्प, इनमें क्या होता है, ये ये जो होते हैं क्या होते हैं, ये ये बहुत विशालकाय होते हैं, ठीक है, क्या होता है, बहुत विशालकाय, विशालकाय होते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या था, शैवाल की कुछ स्पेशलिटीज थी, कुछ गुण थे, कैरेक्टर्स थे, जो बहुत ही कॉमन सी हैं, जो हमें याद रखनी ही चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके। अब ठीक है, अब बात करते हैं चलो इसके जनन के ऊपर, यानी रिप्रोडक्शन के ऊपर। अब हमने इसकी सारी बेसिक चीजें जान ली है, ठीक है, कि स्ट्रक्चर ये है, ये ऐसा है तो ऐसा हो सकता है, ऐसा है तो ऐसा हो सकता है, इसके एग्जाम्पल्स देख लिए। लेकिन अगर इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज की बात करें तो भाई जनन है कि अपना, अपने जैसी संतति को ये कैसे बनाता है। हम्म, चलो देखते हैं। तो भाई अगर हम बात करते हैं इसमें जनन की, तो जो शैवाल होते हैं, ठीक है, जो शैवाल होते हैं ये क्या होते हैं, ये क्या करते हैं, ये कायिक जनन करते हैं, ठीक है। कायिक के साथ साथ क्या करते हैं, ये अलैंगिक भी करते हैं, अलैंगिक जनन, और इसके साथ साथ ये लैंगिक जनन भी करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, लैंगिक जनन भी करते हैं, ये लैंगिक जनन करते हैं, ठीक है, ओके। अब जो आ, क्या बोलते हैं कायिक जनन की अगर हम बात करें तो कायिक जनन में क्या होता है, विखंडन होता है, ठीक है। इसमें क्या हुआ, विखंडन। विखंडन में क्या होता है, हाँ, प्रत्येक खंड से क्या बनता है, थैलस बनता है। हम्म, हर एक खंड से क्या बन रहा है, प्रत्येक खंड से क्या बन रहा है, थैलस, ठीक है। हर एक खंड से क्या बन रहा है, थैलस बन रहा है, ठीक। अब अलैंगिक जनन की अगर हम बात करते हैं तो अलैंगिक जनन की अगर हम बात करते हैं तो क्या होता है कि भाई विभिन्न प्रकार के बीजाणुओं द्वारा यहाँ पर अलैंगिक जनन होता है, ठीक है, विभिन्न प्रकार के बीजाणु, ठीक है, द्वारा क्या हो रहा है, विभिन्न प्रकार के बीजाणु द्वारा क्या हो रहा है, अलैंगिक जनन हो रहा है, ठीक है, यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है। कायिक क्या होता है, कायिक मतलब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल अलैंगिक, और लैंगिक क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो अगर हम लैंगिक जनन की बात करते हैं तो लैंगिक में क्या होगा भाई, हम्म, तो लैंगिक में क्या होगा, अच्छा इसमें एक और चीज कि अगर बीजाणु की बात कर रहे हैं तो कौन से बीजाणु हो सकते हैं, सामान्यतः ये जू स्पोर होते हैं, जू जू स्पोर होते हैं, ठीक है। क्या हो गए ये, जू स्पोर हो गए, ठीक, ओके। चलो अब इनमें क्या होता है कि भाई हम लैंगिक जनन की बात कर रहे थे, है ना, तो लैंगिक जनन में क्या हुआ भाई, दो युग्मकों की जरूरत है। किसकी, दो युग्मकों की, दो युग्मक, ठीक है, दो युग्मकों की यहाँ पे जरूरत होती है, जो आपस में क्या होते हैं, संगलित होते हैं। हम्म, क्या होते हैं, संगलित होते हैं, ठीक है, ओके। चलो दो युग्मक हो गए, आपस में संगलित हो गए, ठीक है। फिर क्या हुआ भाई, ये जो युग्मक होते हैं ना, ये क्या होते हैं, कशाभिक युक्त होते हैं। ये जो युग्मक हैं ये क्या है, कशाभिक। क्या है ये, कशाभिक युक्त, यानी कि इनमें फ्लैजिला होता है, ठीक है। और माप में क्या होता है, माप मतलब इनका जो मेजरमेंट है, ठीक है, इनका जो मेजरमेंट है यानी कि माप है वो क्या हो सकता है, समान हो सकता है। समान का मतलब कि भाई ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। हम्म, ये क्या होंगे, समान होंगे दोनों युग्मक। क्या है ये, युग्मक, ठीक है। अगर ये एक समान है तो इनको हम क्या कहेंगे, अगर एक समान है तो इनको हम कहेंगे सम युग्मकी। समयुग्मकी को क्या कहते हैं हम, आइसोगैमी। हम्म, क्या बोलेंगे, आइसोगैमी, समान आकृति, ठीक है, यानी कि क्या कहलाएंगे, आइसोगैमी, यानी कि समयुग्मकी, ठीक है, ओके। लेकिन अगर ये युग्मक, अगर ये युग्मक जो है क्या है, ये असमान है, ठीक है, इनका माप असमान है, असमान, असमान है, ठीक है, मतलब कि एक तो इतना सा है और एक इतना बड़ा है, ठीक है, ये क्या है, असमान युग्मक है, ठीक है, असमान युग्मक। अगर ये असमान युग्मक है तो ये क्या कहलाएंगे, हेट्रोगैमी, ठीक है, क्या कहलाएंगे, हेट्रोगैमी, ठीक है, ये असमान हो गए, क्या कहलाए ये, हेट्रोगैमी कहलाए, करेक्ट, बिल्कुल, ओके। तो भाई जहां पर, ठीक है, जहां पर ये क-, कशाभिक युक्त जो है, अ, क्या बोलते हैं, युग्मक हो और माप में क्या हो, समान हो, ठीक है, कशाभिक युक्त, अ, मतलब फैज-, अ, फ्लैजिला मौजूद हो और उसका माप क्या हो, समान हो, तो उन्हें क्या, अ, उन्हें क्या बोलते हैं हम, समयुग्मकी बोलते हैं। और इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल हो गया भाई यूलोथ्रिक्स, यूलोथ्रिक्स हो सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर हम बात फ्लैजिला की करते हैं, ठीक है, अगर हम बात फ्लैजिला की, फ्लै, फ्लैजिला विहीन लेकिन समान माप, यानी कि हम यहाँ इसकी बात कर, इसी की बात कर रहे हैं कि उसमें फ्लैजिला नहीं है लेकिन माप समान है, ठीक है, फ्लैजिला नहीं है लेकिन माप समान है, तो वो क्या हो सकता है? स्पाइरोगैरा, स्पाइरोगायरा, ठीक है, स्पाइरोगायरा, जिसमें क्या है, माप समान है लेकिन फ्लैजिला नहीं है। ये कशाभिक, ये नहीं है लेकिन इसका माप क्या है, समान है, वो क्या एग्जाम्पल होगा? स्पाइरोगायरा होगा, ठीक है। और जिसमें कशाभिक मतलब फ्लैजिला मौजूद है और उसका समान आकृति भी है, वो क्या होगा? यूलोथ्रिक्स होगा, ठीक है, ओके। चलो अब ऐसे जनन को क्या बोलते हैं भाई? ऐसे जनन को हमने क्या बोला? समयुग्मकी बोलते हैं, यानी कि आइसोगैमी बोलेंगे, ठीक है। और इसका उल्टा क्या होगा, जहां समान नहीं होंगे तो हेट्रोगैमी बोलेंगे उसको, ओके, ठीक है। अब क्या होता है भाई, ये जो आ, ये कशाभिक जो होता है, ठीक है, कशाभिक यानी कि ये जो फ्लैजिला होता है, ठीक है, ये क्या होता है, ये होता है भाई चलायमान। ये क्या होते हैं? चलायमान होते हैं, इनसे मूवमेंट होता है, ठीक है, ओके। और यहाँ पर एक और चीज कि भाई यहाँ पर पौधे कब बनते हैं, पौधे कब बनते हैं? हाँ, अंकुरण के बाद, ठीक है। कब बन रहे हैं पौधे? अंकुरण के बाद बन रहे हैं, ठीक है, ओके। चलो यहां तक कोई डाउट है किसी को? मेरे ख्याल से तो नहीं होना चाहिए। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, इसका इंपॉर्टेंस देख लेते हैं कि भाई इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। कुछ चीजें हैं जो आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है और कुछ नहीं है, तो ये एक्स्ट्रा लिख दी है ताकि वो चीजें आपको मालूम रहे, पता होना चाहिए कि अच्छा इस चीज की इंपॉर्टेंस ये है, <clears throat> ठीक है, ओके। चलो, जापान के निवासी अलवा, अलवा नामक एक भूरे शैवाल का उपयोग सलाद के रूप में करते हैं। सोचो ये क्या कर रहे हैं, इस एल्गी को सैलेड के रूप में खा रहे हैं, जो हम सोच भी नहीं सकते, ठीक है। इस कारण अलवा को समुद्री सलाद भी कहा जाता है। उफ, समुद्री सलाद एल्गी को। चलो, चीन के निवासी नॉस्टॉक नामक शैवाल को भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं। वो लोग नॉस्टॉक को क्या करते हैं, अपने खाने में खाते हैं। आप खाओगे? है?
ठीक है, लेमिनेरिया नामक समुद्री शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है। ठीक है, सोचो ये वाला कितना इंपॉर्टेंट है। शैवालों के किण्वन यानी कि फर्मेंटेशन से एसिटिक अम्ल प्राप्त होता है, यानी कि एसिटिक एसिड मिलता है। ठीक है, नॉस्टॉक, एनबीना आदि शैवाल नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता रखते हैं। ठीक है, नाइट्रोजन को क्या करते हैं, स्टेबल करते हैं। ये कहाँ, एनवायरनमेंट में। देख लो, वायुमंडल की नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। इसका मतलब कि हमारे एनवायरनमेंट में जो भी नाइट्रोजन मौजूद है उसको स्टेबल करते हैं। हम्म ठीक है, नील हरित शैवाल यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी उपयोग उसर भूमि को उपजाऊ में, उपजाऊ भूमि में परिणत करने में होता है, यानी कि फार्मिंग में भी इसका यूज होता है सॉइल को फर्टाइल बनाने के लिए। ठीक है, नॉस्टॉक इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। नॉस्टॉक इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है जो इसमें मदद करता है। ठीक है, तो हमको पता होना चाहिए कि ब्रायोफाइट्स का दूसरा नाम क्या है। सबसे पहली चीज क्या है दूसरा नाम इसका, जो अनदर नेम है, जल्दी से आप मुझे कमेंट्स में बताओ कि ब्रायोफाइट्स को और कौन से दूसरे नाम से जाना जाता है, जल्दी से बताओ इसका दूसरा नाम। हम्म जल्दी जल्दी बताइए क्या है इसका दूसरा नाम। तो इसको स्कियोफाइट, स्कियोफाइट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, ओके, चलो हमने इसको स्कियोफाइट बोला। अब हम ये भी जानते हैं आ, कि इनको हम पादप जगत का उभयचर बोलते हैं। हम्म लेकिन इससे पहले आप मुझे ये बताओ कि इसके जनक कौन थे? जो ब्रायोफाइट है, ब्रायोफाइटा, इसके जनक कौन थे? हम्म किसको कहोगे आप इसका जनक, बताइए कौन थे इसके जनक ब्रायोफाइट्स के? जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ भाई। हाँ चलो ठीक है, मैं बताती हूँ। तो इनके जनक थे हमारे अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर ब्रॉन। ठीक है, अलेक्जेंडर ब्रॉन। इन्होंने क्या किया था, ये क्या थे एक जर्मन, ये क्या थे एक जर्मन वनस्पति शास्त्री, ठीक है, ओके। अब इन्होंने क्या किया था, ये जो अलेक्जेंडर ब्राउन थे, इन्होंने ईयर 1864 में, ईयर 1864 में क्या किया, इन्होंने एक शब्द दिया, ठीक है, एक शब्द दिया इन्होंने, और कौन सा था वो शब्द? वो शब्द था हमारा ब्रायोफाइट, ठीक है, वो शब्द था हमारा ब्रायोफाइट 1864 में। ये बहुत बेसिक सी चीज है, इसलिए मैंने चैप्टर के लेक्चर के स्टार्टिंग में बता दिया। हम्म, तो इस चीज को याद कर लेना, बहुत कॉमन सी चीज है। चलो ठीक है, अब हम जानते हैं कि भाई इसको हम उभयचर भी बोलते हैं, ठीक है, ब्रायोफाइट को क्या बोलते हैं हम? उभयचर, ठीक है, किसका? पादप जगत का, यानी कि एम्फीबियंस, ठीक है। और इसके साथ साथ इसे और क्या बोलते हैं हम? जल स्थल चर, ठीक है, जल स्थल चर। अब ये जो है एम्फीबियंस, इनमें क्या खास बात होती है कि भाई ये जो होते हैं ये जल और स्थल, ये जल और स्थल, ये रहा जल और ये रहा स्थल, इन दोनों पे क्या होते हैं, रह सकते हैं। हम्म, इन दोनों पे बहुत आराम से रह सकते हैं। पहले तो ये जल में थे, ठीक है, इसलिए जल पहले है, पहले ये जल में थे, फिर इन्होंने सोचा क्यों ना कुछ नया किया जाए, कुछ तूफानी किया जाए, कुछ अच्छा सीखें। हाँ, जैसे कभी-कभी आप लोगों का मन नहीं करता कुछ अच्छा कुछ नया सीखने का, वैसे इन लोगों ने सोचा ब्रायोफाइट ने कि क्यों ना हम भी चलो कुछ तूफानी करते हैं। तो इन्होंने माउंटेन ड्यू नहीं पी, इन्होंने माउंटेन का पानी जरूर पिया, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई अब जल में तो है ही, पानी तो पी रहे हैं, चलो स्थल पे भी चलते हैं, ठीक है, वहां जाके तूफानी करेंगे। तो जल से क्या हुआ, ये स्थल पे भी पहुंच गए, लेकिन ये इतने डेवलप नहीं हुए, इतने विकसित नहीं हुए कि भाई ये जो अपना प्रजनन का कार्य है, जो प्रजनन का काम है रिप्रोडक्शन का, वो जमीन पे भी कर लें। उसके लिए इन्हें वापस पानी में ही आना पड़ता है। हम्म, कहते हैं ना कि आ, इंसान अपनी आदत नहीं छोड़ता, तो यहाँ इंसान नहीं है, यहाँ कौन है, ब्रायोफाइट है कि भाई अपनी क्या है, सीरत नहीं छोड़ी उन्होंने, सूरत बदल ली लेकिन सीरत नहीं छोड़ी, है ना। ठीक है, यहाँ पे सूरत नहीं बोलेंगे इसको, यहाँ पे बोलेंगे कि इन्होंने अपना जगह बदल ली लेकिन अपनी सीरत नहीं बदली, है ना, अपना नेचर नहीं बदला। इनको रिप्रोडक्शन के लिए क्या पानी में ही जाना पड़ा। हम्म, ठीक है, चलो ये हो गया है। ओके, इसके बाद चलो थोड़ा सा इनके स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स को देख लेते हैं, इनके लक्षण देख लेते हैं क्या क्या है। हम्म, ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। हम्म, चलो यही ले लेते हैं। तो अगर हम इनकी आवाज की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इनकी आवास की बात करते हैं तो इनका आवास कहाँ होता है? हाँ, छायादार भूमि, छायादार, हम्म, छायादार भूमि, ठीक है, छायादार भूमि हो गई, या जो नम जगह होती है, है ना, या फिर नम जगह, ठीक, ओके। तो ये यहाँ पर रहते हैं, ये स्थल पे तो आ गए, मतलब जमीन पे तो आ गए, लेकिन उसके बाद भी इनके जो पुराने कैरेक्टर्स थे ना, इनके जो पुराने गुण थे, उनकी वजह से इनको छायादार भूमि चाहिए या नम जगह चाहिए, एकदम धूप वाली जगह नहीं चाहिए इनको कि जहाँ बहुत गर्मी हो, ठीक है, मॉइस्चर वाली जगह चाहिए। चलो ठीक है, उसके बाद आ, अगर आ, इनकी हम निषेचन की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे इनके निषेचन की, तो मैंने अभी बताया था आपको कि भाई भले चाहे ये एडवांस हो गए हो, लेकिन अपने कल्चर नहीं भूले ये पुराना, कि भाई हमको फर्टिलाइजेशन तो पानी में ही करना है। तो ये जमीन पे रह लेंगे, लेकिन फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन के लिए इनको फिर से पानी में जाना पड़ेगा। तो भाई निषेचन के लिए क्या है, इनको जल पर निर्भर रहना पड़ता है, ठीक है, जल पर निर्भर रहना पड़ता है। वहां पे क्या करते हैं, ये संलयन करते हैं। ये लो जी, यहाँ पे क्या हो गया, इनका संलयन हो गया, ठीक है। अब अगर इनके एग्जाम्पल्स की हम बात करते हैं तो इनके पास दो एग्जाम्पल्स आते हैं, ठीक है। इनके एग्जाम्पल यानी कि उदाहरण कौन कौन से इनके दो उदाहरण बताओ। हम्म, तो भाई पहला तो आ गया अपना मॉस, है ना, दूसरा लीवरवर्ट, मॉस और लीवरवर्ट, ये क्या है, इसके दो एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब इनमें क्या है, ये दोनों एग्जाम्पल किसके हैं, ब्रायोफाइट के एग्जाम्पल हैं, लेकिन फिर भी इनमें कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं, कुछ ऐसी संरचनाएं हैं जो एक दूसरे से इनको अलग बनाती हैं स्ट्रक्चर्स की वजह से, ठीक है, ओके। चलो आगे क्या लिखे हैं। हम्म, अब ये दोनों भी क्या होती हैं, ये नम, ठीक है, पहाड़ियों, नम पहाड़ियों और छायादार, क्षेत्रों में मिलती हैं, ठीक है। हम्म, और मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि इनको क्या कहते हैं, पादप जगत का क्या बोलते हैं इनको, उभयचर, ठीक है, उभयचर या जल स्थल चर, ठीक है। हम्म, ये क्या होते हैं, ये जल के साथ साथ भूमि के ऊपर भी जिंदा रह सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ओके, अगर हम इनके लैंगिक जनन की बात करते हैं, हम्म, अगर हम इनके लैंगिक जनन की बात करते हैं, जनन में लैंगिक जनन की बात कर रहे हैं, इनमें क्या होता है, कायिक होता है और लैंगिक होता है, ठीक है। तो अगर हम लैंगिक जनन की बात करते हैं तो यहाँ पर जनन के लिए किस पर निर्भर कर रहे हैं, जल पर, जल पर निर्भर करते हैं, ये जल पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। और हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि ये कहाँ नम और सीलन वाले स्थानों पर मिलते हैं, ठीक है, नम, सीलन और छायादार, ठीक। अब ये क्या होते हैं, ये अनुक्रमण में, अनुक्रमण में क्या करते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, यानी कि इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये वहां पे, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। चलो फिर तो हो गया हमारा फाइव। फिर यहाँ पर क्या होता है कि इनकी जो पादप काय शैवाल होती है, जो पादप, हम्म, पादप काय शैवाल होती है, हम्म, जो पादप काय शैवाल होती है, ये पादप काय शैवाल की अपेक्षा, पादप काय शैवाल की अपेक्षा अधिक विभेदित होते हैं, अधिक विभेदित, हम्म, विभेद दिल हो गया है, विभेदित होते हैं, ठीक है, ओके, ठीक है। अगला पॉइंट क्या आता है हमारे पास कि भाई ये क्या करते हैं, ये थैलस की तरह होते हैं। हम्म, ये क्या होते हैं, थैलस की तरह होते हैं। ये है थैलस की तरह होते हैं, ठीक है। थैलस कैसा स्ट्रक्चर होता है, ऐसे करके ना, ये क्या है, थैलस, मतलब इसमें जड़, पत्तियां और तना ये सब नहीं होता है, तो उस स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे हम, उस संरचना को थैलस बोलेंगे हम, ठीक है, ओके। अब ये क्या करता है भाई, ये एक कोशिकीय और एक कोशिक और यह है एक कोशिक। अगर एक कोशिक की बात करेंगे तो कौन है, हाँ मॉस, ठीक है। एक कोशिक और बहु, और बहुकोशिक, बहुकोशिक कौन है, राइजॉइड, ठीक है, हम्म, राइजॉइड, राइजॉइड, ठीक है। ये जो होते हैं यह एक कोशिक यानी कि मॉस और बहुकोशिक यानी कि राइजॉइड एग्जाम्पल है ये, ठीक है। एक कोशिक का मॉस है एग्जाम्पल और बहुकोशिक का राइजॉइड है, ठीक है। तो इसको हम ऐसे कहेंगे एक कोशिक और बहुकोशिक मूलाभ, मूलाभ द्वारा क्या होते हैं, सबस्ट्रेटम से जुड़े हुए होते हैं, द्वारा सबस्ट्रेटम से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, इनके पास क्या होता है भाई, जो वास्तविक मूल, तना और पत्तियां होती हैं वो इनके पास नहीं होती हैं, ठीक है। वास्तविक मूल, पत्तियां और तना क्या होता है, नहीं होता है, ठीक है, ओके। चलो अगला क्या है कि भाई इनमें क्या होता है, मूल सम, इनमें मूल सम, पत्ती सम और इनमें क्या होता है, मूल सम, पत्ती सम, ठीक है, और तना सम संरचना, तना सम संरचना पाई जाती है, ठीक है, तो ये सब क्या थे, इसके कुछ कैरेक्टर्स थे, ठीक है, जिससे हम क्या है इनके बारे में जानते हैं। ठीक, ये सभी को क्लियर यहाँ तक? किसी को कोई डाउट है? बहुत सिंपल से इजी शब्दों में था, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई डाउट होना चाहिए, क्योंकि ये सब आपकी बुक से ही है, बुक से बाहर कुछ नहीं है। एक दो चीजें हैं जैसे कि जो मैंने अलेक्जेंडर जी के बारे में बताया था, ठीक है, और कौन से ईयर में नाम दिया था, तो ये सब कुछ चीजें हैं, ठीक है। बहुत, तभी मैंने कहा था बहुत बेसिक सी चीजें हैं, इनको याद कर लो। हम्म, आगे चल के हो सकता है NEET के एग्जाम में कुछ ऐसा पूछ ले, ठीक है, ओके। चलो इसके बाद हम बात करते हैं, ये देखो ये क्या होता है, ये पत्थरों पे इस तरीके से पानी के आसपास पाई जाती है, मैंने बताया था ना, हाँ, नम और छायादार वाले पे, कि भाई ये जमीन पे तो आ गए लेकिन इन्होंने पानी नहीं छोड़ा, ये डाउन टू अर्थ है। हम्म, कि भाई बड़े तो हो गए, एडवांस हो गए, लेकिन जमीन से जुड़े हुए हैं, कि भाई इनमें बिल्कुल भी घमंड नहीं आया। इन्होंने बोला हम पानी में उगे थे भाई सबसे पहले, तो हम पानी के आसपास ही नजर आएंगे, ठीक है ना। चलो ओके, अब चलो इसका जीवन चक्र की बात करते हैं। तो अगर हम जीवन चक्र की बात करते हैं तो यहाँ पर जो जनन होता है, अगर हम यहाँ पर जनन की बात करते हैं तो दो प्रकार से होता है, ठीक है, कौन कौन से हैं, कायिक और लैंगिक, ठीक, कायिक जनन और दूसरा लैंगिक, ये दो प्रकार का होता है इसमें, ठीक है, ठीक है। अब जीवन चक्र कैसा होता है, इनका क्वेश्चन आता है कि अगर हम जीवन चक्र की बात करते हैं तो ये जीवन चक्र कैसा हो, कैसे होता है, हाँ, कैसा होता है, कैसे होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर सबसे पहले क्या पाई जाती है, एक अवस्था पाई जाती है, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं, युग्मकोद्भिद कहते हैं। प्रवस्था पाई जाती है, प्रवस्था, ठीक है, कौन सी, युग्मकोद्भिद, ठीक है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था पाई जाती है, जो क्या होती है, अगुणित होती है, अगुणित, यानी कि ये, ठीक है, ओके। इस युग्मकोद्भिद के बाद फिर क्या होता है, एक और अवस्था आती है, फिर इसके बाद, इसके बाद आता है बीजाणु भेद, बीजाणु भेद आता है इसके बाद, ठीक है। अब ये जो बीजाणु भेद होता है ये क्या होता है, द्विगुणित होता है, ठीक है, द्विगुणित यानी कि टू एन हो गया ये, ठीक है, ओके। लेकिन यहाँ पर फिर से ट्विस्ट आ जाता है, एक और घूम घाम के ट्विस्ट आ जाते हैं खूब सारे। कौन सा ट्विस्ट आता है यहाँ पर? तो यहाँ पर फिर से बच्चा लोग एक और वापसी करता है। क्या वापसी करता है? युग्मकोद्भिद वापसी करता है। ये वाली प्रवस्था वापसी करती है यहाँ पर, ठीक है, ये वाली प्रवस्था फिर से वापसी करती है जो क्या थी? अगुणित थी, अगुणित यानी कि एन, ठीक है, ओके जी। तो यहाँ पर जो सारा खेल है इनकी लाइफ साइकिल का ना, इन तीन ही अवस्था प्रवस्थाओं में हो जाता है, ठीक है, कि अगुणित, द्विगुणित और अगुणित, यही इसमें जो है लाइफ साइकिल चलता है, इनके जीवन चक्र में चलता है, ठीक है। चलो इसको थोड़ा सा समझते हैं। हाँ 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 हाँ, कौन सा रंग उठाएं, समझना पड़ता है, इतने कम रंग है कि समझ में नहीं आता है कि किस किस से लिखो। हम्म, तो चलो छोटे सा एक ड्राइंग बना ले क्या? आप लोगों ने बचपन में क्या किया होगा, बहुत सारे ड्राइंग बनाई होंगी ना कि यहाँ एक घर है, पीछे पहाड़ है, ठीक है, और ऐसे नदी बह रही है, पर्वत है, चट्टान है, पेड़ है, खूबसूरत चिड़िया उड़ रही है, है ना? ऐसी ड्राइंग्स बनाई है बचपन में खूब सारी। हम्म, देखो यहाँ वापसी में भी देखेंगे तो ये देखो कि भाई चट्टान है, ठीक है, पत्थर है, और ये क्या है, पानी है। तो इसके ऊपर मैंने क्या बताया, क्या है, ब्रायोफाइट्स है, ठीक। तो अब ये ब्रायोफाइट क्या करेंगे अपने जीवन चक्र में भाई, कि ये जो मौजूद है यहाँ पर, ठीक है, अगर हम इसकी एक संरचना को बाहर लेकर आते हैं, कैसे? अगर मैं बात करूं कि भाई ये नदी के किनारे का एक पत्थर है, ठीक है, इसके ऊपर क्या है, ये ब्रायोफाइट्स मौजूद है, ठीक, इस पत्थर के ऊपर ये ब्रायोफाइट्स मौजूद है, ये क्या है, ये ब्रायोफाइट है, ठीक है, ठीक है। अब यहां से अगर मैं इस एक को, ये जो है, चलो इसको मान लेते हैं, इस एक को बाहर लेकर आती हूँ, तो ये संरचना में कैसा है, ऐसा है, थैलस नुमा है, है ना, हमने यही बात करी थी। तो इनमें क्या होता है, इनमें कहीं पे भी जो थैलस है ये, ठीक है, ये क्या है, थैलस, ये क्या होते हैं, अगुणित होते हैं, है ना। अब इसी में क्या होगा, यही कहीं नर और मादा दोनों की संरचनाएं पाई जाती हैं कि भाई मान लो चलो यहाँ पे क्या है, ये मादा है, और यहाँ पे क्या है, ये नर है, ठीक है, ऐसे मान लेते हैं। हम्म, अब ये दोनों क्या है, अगुणित है, ठीक है, अगुणित है, चलो ये ओके। चलो अब जब ये अगुणित है, ये क्या करेंगे संलयन के लिए, ये दोनों क्या करेंगे भाई, संलयन के लिए क्या करेंगे, जल में आएंगे। ये रहा जल, नीले रंग से दिखा देते हैं हम जल। संलयन के लिए ये आ गए भाई जल में, लो भाई ये हो गया जल, ठीक है। अब ये जो है जल में जब आ गए हैं, ये लो, ये दोनों क्या है, एन और एन, ठीक है। ये हो सकता है मेल हो और ये क्या हो, फीमेल। यहां पहुंच गए। अब इन दोनों के बीच क्या होगा, संलयन होगा, ठीक है। लो एक्स से दिखा दिया हमने संलयन कि इनके बीच क्या हो रहा है, संलयन हो रहा है। तो जब ये संलयन होगा तो ये कौन सा बनाएंगे, ये बनाएंगे जी टू एन, है ना, टू एन बनाएंगे। यहां क्या था, ये एन था, यानी कि युग्मकोद्भिद था ये। फिर संलयन के बाद भाई इन्होंने टू एन बना दिया, यानी कि बीजाणुभिद बना दिया, है ना, बीजाणुभिद बना दिया, ठीक है। अब इसको हमने बात करी कि तीसरी प्रवस्था फिर से युग्मकोद्भिद आती है। अब ये जो यहाँ पर बीजाणुभिद बना, हम्म, अगर हम यहाँ पे इस बीजाणुभिद की बात करते हैं तो क्या होता है बीजाणुभिद में, यहाँ क्या बना, ये युग्मनज बना, युग्मनज यानी कि जाइगोट, ठीक है, जाइगोट बना, यानी कि टू एन ऑलरेडी लिख दिया है। अब ये जो जाइगोट होगा ये आगे चल के किसमें बन जाएगा भाई, भ्रूण में बदल जाता है ये, ठीक है, भ्रूण में बदल जाता है। हम्म, और ये जो भ्रूण होता है अपने खाने पीने के लिए किस पे, अपने रहने के लिए किस पे डिपेंड करता है ये, हम्म, ये हो सकता है कि भाई ये जो है इसी के ऊपर चला जाए या आसपास पड़ा कोई दूसरा पत्थर हो, है ना, आसपास पड़ा कोई दूसरा पत्थर हो जिसके ऊपर बहुत सारे ब्रायोफाइट हो, उसके ऊपर क्या करेगा, डिपेंड करेगा और एज अ परजीवी की तरह बिहेव करेगा, परजीवी की तरह बिहेव करेगा, उनके साथ रहेगा और उनके हिस्से का खाना पीना भी खाएगा, ठीक है। चलो इसको छोटा सा एक वो फ्लो चार्ट बनाते हैं और उससे समझते हैं जीवन चक्र को इसके, ठीक है। तो इसके जीवन चक्र को हम कैसे समझते हैं, एक फ्लो चार्ट के साथ समझते हैं। ओके, कैसा कि भाई हमने बात करी कि जो ब्रायोफाइट है वो कैसे होते हैं, थैलस होते हैं, हम्म, थैलस जैसे, ठीक। यहाँ क्या होता है, ये युग्मकोद्भिद प्रवस्था होती है ये, ठीक है। ये क्या हुई? युग्मकोद्भिद प्रवस्था, यानी कि एन, ठीक। अब हमने क्या बात करी थी, इस थैलस में क्या होगा कि कहीं नर की संरचना हो सकती है और कहीं मादा की। इसका मतलब इसमें दो संरचनाएं हैं। हम्म, इसका मतलब दो संरचनाएं हैं इसके अंदर, नर और मादा, ठीक, नर और मादा। अब जो नर होता है, ठीक है, जो नर का स्ट्रक्चर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, इसकी जो संरचना होती है उसे हम पुंधानी बोलते हैं, ठीक है, पुंधानी बोलेंगे। और जो मादा की संरचना है उसको स्त्रीधानी बोलेंगे, ठीक है, पुंधानी और स्त्रीधानी। अब जो नर का युग्मक होगा वो क्या कहलाएगा भाई? नर युग्मक पुमड़ू कहलाएगा, ठीक है। नर युग्मक क्या कहलाया? पुमड़ू कहलाया। और जो मादा युग्मक था वो अंडू, ठीक है, अंडू कहलाया। ओके, चलो ये भी हो गया हमारे पास अब, ठीक है। अब इन दोनों का क्या हो रहा है, ये दोनों क्या है, एन एन है, यानी कि अगुणित है ये दोनों। हाँ, अब ये क्या करेंगे, ये संलयन के लिए कहाँ मिलेंगे, ये दोनों संलयन के लिए कहाँ मिले, जल में मिल गए, ठीक है, जल में मिले। अब जब ये मिल गए तो इन्होंने क्या बना लिया है, अब जब ये मिल गए तो इन्होंने क्या बना लिया है, इन्होंने भाई आ, अपना क्या बोलते हैं उसको, युग्मनज, युग्मनज, युग्मनज यानी कि जाइगोट बना लिया है, ठीक है। ये जी इनका जाइगोट बन गया है। ये क्या है जाइगोट, ये इनका टू एन है। क्यों? क्योंकि ये एन था, ये एन था, ठीक है, ये एन एन मिलेंगे तो क्या हुआ, टू एन हो गया। तो जाइगोट क्या है हमारा, टू एन है, ठीक है। अब ये जो जाइगोट है <clears throat> ये आगे चल के क्या भ्रूण में बदल जाएगा। किस में बदला ये? ये आगे चल के भ्रूण में, और भ्रूण भी क्या होता है, द्विगुणित होता है, यानी कि ये क्या है, टू एन है, ठीक है। अब ये जो भ्रूण है ये क्या अपने खाने पीने के लिए किस पर निर्भर होगा? हाँ, ये अपने भोजन और आवास के लिए किस पे निर्भर हो रहा है? ये अपने भोजन और आवास के लिए, हाँ, किस पे? ये जो भ्रूण है ये आगे चलकर, अच्छा एक मिनट, ये भ्रूण जो है आगे चलकर क्या बन रहा है, बीजाणुद्भिद बन रहा है, ठीक है, बीजाणु, बीजाणुभिद क्या बन रहा है, ये बीजाणुभिद बन रहा है, जो क्या है टू एन है ये भी, यानी कि द्विगुणित है, ठीक है, ये द्विगुणित हो गया। अब ये जो बीजाणुभिद है ये क्या थी, हमारी दूसरी प्रवस्था थी। पहली प्रवस्था युग्मक, युग, युग्मकोद्भिद थी और दूसरी प्रवस्था हमारी बीजाणुभिद थी जो टू एन थी, और युग्मकोद्भिद क्या थी, एन थी खाली, यानी कि अगुणित थी, ये द्विगुणित है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, जो बीजाणुद्भिद है यहाँ क्या हो रहा है भाई, ये अपने कहाँ लिखे, हम्म चलो, भोजन और आवास के लिए, भोजन और आवास के लिए किस पे डिपेंड हो रहा है ये, मैंने कहा था ना कि जब ये बन जाएगा भ्रूण तो वो क्या है, अपने आवास और भोजन के लिए क्या करेगा, किसी दूसरे पे डिपेंड हो जाएगा और किसकी तरह बिहेव करेगा, परजीवी की तरह। तो ये किसके, ये किसके ऊपर चला जाएगा, ये दोबारा से युग्मकोद्भिद के ऊपर, युग्मकोद्भिद, ठीक है। तो किस पर डिपेंड करेगा, युग्मकोद्भिद के ऊपर करेगा। अब यहाँ जो बीजाणुभिद है ना, ठीक है, इसको इधर लिख लेते हैं, चलो ये वाला जो बीजाणुभिद है इसको यहाँ लिख देते हैं, हम्म बीजाणुभिद। अब ये जो बीजाणुभिद था, कौन सा वाला, ये वाला, हमने इसकी बात यहाँ कर रहे हैं, ठीक है। अब ये जो बीजाणुभिद था, यहाँ क्या होगा, यहाँ एक कोशिका पाई जाएगी, ठीक है, यहाँ पर एक कोशिका पाई जाएगी, एक कोशिका पाई जाती है, ठीक है। क्या है उस कोशिका का नाम, हाँ, उस कोशिका का नाम है बीजाणु मात्र, बीजाणु मात्र, ठीक है, क्या है, बीजाणु मात्र कोशिका, ठीक है, ये कोशिका होती है वो। ओके, अब यहाँ क्या होगा भाई, यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होता है इस बीजाणु मात्र कोशिका में। क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है। इस ये जो बीजाणुद्भिद था ना, बीजाणुभिद, इसके अंदर क्या एक कोशिका पाई जाती है, क्या है वो कोशिका का नाम? बीजाणु मातृ कोशिका। अब इस बीजाणु मातृ कोशिका में क्या हो रहा है? अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है। अब जब यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होता है तो वैसे ही यहाँ पर बीजाणु का निर्माण हो जाता है, वैसे ही बीजाणु का निर्माण हो जाता है, ठीक है। ये खूब सारे क्या बन गए हैं? बीजाणु बन गए हैं ये, ठीक है, खूब सारे बीजाणु बन गए हैं ये, ओके। तो अब ये बीजाणु क्या है भाई? ये बीजाणु है एन, यानी कि अगुणित, ठीक है। अब ये बीजाणु बनेंगे, फिर ये क्या करेंगे, इस तरीके से अपने स्ट्रक्चर को बना लेंगे, तो ये लाइफ साइकिल ऐसे ही घूमती रहेगी। अब यहाँ पे बीजाणु बन गए, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट? ये लाइफ साइकिल बहुत इजी है, तीन चीजों में खत्म हो जाती है, तीन पार्ट्स में बताया मैंने यहाँ पर आपको, युग्मकोद्भिद, फिर बीजाणुभिद, फिर युग्मकोद्भिद, बस खत्म कहानी एकदम। हम्म ओके, चलो थोड़ा सा अब इसके बारे में जान लेते हैं। और तो हम देखते हैं कि जो ब्रायोफाइट्स होते हैं, ब्रायोफाइट, ठीक है, ब्रायोफाइट, ये जो ब्रायोफाइट्स होते हैं ये क्या होता है, हमने क्या बात करी, अगुणित होते हैं, हम्म अगुणित होते हैं, ठीक, ठीक है जी, ये अगुणित हो गए। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद भाई ये क्या करते हैं, युग्मक उत्पन्न करते हैं। ये जो क्या करते हैं, युग्मक उत्पन्न करते हैं, ये युग्मक उत्पन्न करते हैं, ठीक है, और इसी वजह से इनको युग्मकोद्भिद कहा जाता है। ये युग्मक उत्पन्न कर रहे हैं इसीलिए इनको, इसीलिए इनको युग्मकोद्भिद, युग्मकोद्भिद बोला जाता है, बोला जाता है, ठीक है, ओके, ठीक है जी। अगला पॉइंट क्या है भाई, जो ब्रायोफाइट्स होते हैं, हम्म, इनमें लैंगिक अंग जो है, ब्रायोफाइट, इनमें लैंगिक अंग, लैंगिक अंग ये क्या है, बहुकोशिक होते हैं, ठीक है। लैंगिक अंग क्या है, बहुकोशिक, बहुकोशिक, ठीक है, बहुकोशिक होते हैं। अब इनमें जो नर होते हैं, इनमें जो नर होते हैं, ठीक है, तो जो नर होता है उसको क्या बोलते हैं हम, हमने भी बात करी थी, नर को बोलते हैं हम नर पुंधानी, पुमंग लिख दिया, पुंधानी। नर को बोला हमने, जो नर जनन अंग था उसको बोला हमने पुंधानी, और जो मादा था, मादा जनन अंग, उसको स्त्री धानी। ठीक है, अब ये जो पुंधानी और स्त्री धानी है इनके बारे में थोड़ा जानो। अब जो पुंधानी है, हम्म, जो पुंधानी है, यहाँ क्या है, ये द्विकशाभिक, द्विकशाभिक पुमंग उत्पन्न करते हैं, पुमंग उत्पन्न करते हैं। ठीक है, और ये जो मादा यानी कि स्त्री धानी, ये क्या होती है, ये फ्लास्क की शेप होती है इनकी। ठीक है, ये क्या होता है, फ्लास्क के आकार की होती है, फ्लास्क के आकार की होती है, जिनमें क्या होता है, एक अंड होता है, हम्म, जिनमें एक अंड होता है। फिर क्या होता है, जो पुमंग होता है उसको पानी में छोड़ दिया जाता है। ठीक है, फिर अब क्या है भाई, ये जो पुमंग है, ठीक, पुमंग जो है इसको क्या होता है, पानी में छोड़ दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है। ठीक है, और उसके बाद क्या होता है, पानी में छोड़ दिया तो वहां पानी में क्या होगा, ये स्त्री धानी के संपर्क में आएगा। ठीक है, ये यहाँ पे क्या होगा, स्त्री धानी के संपर्क में आएगा, स्त्री धानी के संपर्क में, संपर्क में आते हैं। ठीक है, और जो होते हैं, जो इनके अंडे होते हैं वो क्या होते हैं, संगलित हो जाते हैं। ठीक, और इनके अंडे संगलित हो जाते हैं, हो जाते हैं। ठीक है, जिससे क्या होता है, युग्मनज बनता है, जिससे क्या हुआ, युग्मनज बना, यानी कि जाइगोट बन गया। ठीक है, अब ये जो युग्मनज है, ये जो युग्मनज है, ओके, अब ये जो युग युग्मनज में क्या होता है, युग्मनज, युग्मनज में न्यूनीकरण विभाजन एकदम से नहीं होता है, ठीक है। ये जो युग्मनज है यहाँ पर, यहाँ न्यूनीकरण, न्यूनीकरण विभाजन एकदम से नहीं होगा, ठीक है, एकदम से नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए इससे क्या होता है, जब एकदम से नहीं होता है तो इसीलिए इससे एक बहुकोशिकीय, इसी वजह से, इसीलिए इससे एक बहुकोशिकीय, एक बहुकोशिकीय क्या होता है, बीजाणु, बीजाणु उद्भिद, बीजाणु उद्भिद मतलब हाँ स्पोरोफाइट, बीजाणु उद्भिद मतलब स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट बनता है, ठीक है, ओके। युग्मनज में देखो न्यूनीकरण विभाजन एकदम से नहीं होता है और इसी वजह से क्या होता है, एक बहुकोशिकीय बीजाणु उद्भिद यानी कि स्पोरोफाइट बन जाता है, ठीक। चलो इसके आगे का प्रोसेस देखते हैं अपना। सिक्स पॉइंट पे क्या आता है कि भाई जो स्पोरोफाइट है, ठीक है, वो क्या है, मुक्त जीवी नहीं होता है, ठीक। जो स्पोरोफाइट है ये क्या है, मुक्त जीवी नहीं है, मुक्त जीवी क्या है, नहीं है, ठीक है, ओके। फिर ये क्या है भाई, हाँ अगर मुक्त जीवी नहीं है तो, तो ये क्या है, ये प्रकाश संश्लेषी, क्या है, प्रकाश संश्लेषी युग्मकोद्भिद, प्रकाश संश्लेषी युग्मकोद्भिद से जुड़ा रहता है, ये से जुड़ा रहता है, जुड़ा रहता है, ठीक है। किसके लिए, पोषण प्राप्त करने के लिए, किसके लिए, पोषण के लिए, पोषण प्राप्त के लिए, ठीक है, ओके। अब इसके बाद क्या होता है भाई, ये जो स्पोरोफाइट है, ये जो स्पोरोफाइट है इसकी कुछ सेल्स में क्या हो रहा है, ये जो स्पोरोफाइट है इसकी कुछ कोशिकाओं में या सेल्स में यहाँ क्या हो रहा है भाई, यहाँ क्या हो रहा है, न्यूनीकरण जो है यहाँ पर न्यूनीकरण क्या है, विभाजन होता है। ठीक है, कुछ में होता है कुछ में नहीं होता है, विभाजन होता है। अब इस न्यूनीकरण विभाजन की वजह से क्या हो रहा है, जिससे अगुणित बीजाणु, इसकी वजह से क्या हो रहा है, अगुणित बीजाणु, अगुणित बीजाणु क्या हो रहा है, अंकुरित होकर, अगुणित बीजाणु अंकुरित होकर होकर युग्मकोद्भिद में विकसित हो जाते हैं। ठीक है, जहां पे न्यूनीकरण विभाजन हो रहा है वहां पे अगुणित बीजाणु क्या है, अंकुरित हो रहे हैं और युग्मकोद्भिद, युग्मकोद्भिद उसमें क्या हो रहे हैं, युग्मकोद्भिद में विकसित, विकसित हो जाते हैं, हो जाते हैं। ठीक है, तो ये क्या था, इनका जीवन चक्र था। ठीक है, युग्मकोद्भिद, फिर बीजाणुद्भिद और उसके बाद फिर से युग्मकोद्भिद, जो टोटल हमने सारा यहाँ पे पढ़ लिया है। ठीक, चलो इतना तो पढ़ लिया है, अब आगे क्या करते हैं, थोड़ा सा इसकी इंपॉर्टेंस की बात कर लेते हैं विचारों की। ठीक है, वरना बोलेंगे हमें तो तुमने ऐसे ही छोड़ दिया। चलो अब इनके महत्व की बात करते हैं। अब अगर हम देखें जो कुछ मॉस होते हैं, हम्म, कुछ मॉस जो होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, ये तालाबों में पाए जाते हैं। ठीक, तालाब, ये क्या होते हैं, तालाबों में पाई जाती है। ठीक है, और अपनी मृत्यु के बाद क्या होता है, ये नीचे की तरफ तालाब में नीचे एकत्र हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है। ठीक है, ओके, अपनी मृत्यु के बाद ये क्या होती है, तालाब में नीचे इकट्ठी हो जाती है। हम्म, ठीक है, अब अगर बात करें तो भाई ये क्या होती है, चट्टानों पर, ये चट्टानों पर उगकर, चट्टानों पर उगकर क्या करते हैं, ये दूसरे पौधों को, दूसरे पौधों को चट्टानों पे उगकर ये क्या करते हैं, दूसरे पौधों को उगाने में सहायता प्रदान करते हैं। देखो कितने अच्छे हैं ये, उगाने में हेल्प करते हैं, सहायता करते हैं।
हम्म, आप किसकी हेल्प करते हो बताओ? सहायता करते हैं, ठीक है, ओके। अब कुछ ऐसे ब्रायोफाइट्स होते हैं जो क्या होते हैं, कुछ ऐसे ब्रायोफाइट्स होते हैं जो स्तनियों द्वारा खाने में काम आती हैं। कुछ ब्रायोफाइट्स क्या होता है, कुछ खाने में काम आती हैं, ठीक है, भोजन में काम आती हैं, भोजन में काम आती हैं। किसमें? जो लोग शाकाहारी होते हैं, ठीक है, जो लोग वेजिटेरियन होते हैं तो वो लोग, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ब्रायोफाइट्स को खाते हैं, शाकाहारी, ठीक है, ओके। अब अगर हम अगले की बात करें तो भाई बाढ़ पता है क्या होता है? हाँ, बाढ़ यानी कि फ्लड, है ना। तो जब बाढ़ आती है उसको क्या है, रोकने में हेल्प करते हैं, रोकने में सहायता करते हैं। कैसे करते हैं भाई? मिट्टी को बांधे रखते हैं, क्योंकि ये है ना, ये क्या करते हैं, मिट्टी को बांधे रखते हैं और मृदा अपरदन से बचाते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, बाढ़ में बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाते हैं, ठीक है, ओके। फिर अगला बात करें तो भाई स्फेग्नम एक चीज होती है, स्फेग्नम, ठीक है, क्या है, स्फेग्नम। स्फेग्नम जैसे जो ब्रायोफाइट है, ठीक है, स्फेग्नम क्या है, एक ब्रायोफाइट है, ब्रायोफाइट, ठीक है। ये क्या होता है, इस ब्रायोफाइट का उपयोग किसमें हो रहा है, उपयोग ईंधन के रूप में, ईंधन के रूप में हो रहा है, ठीक है, ओके। अब स्फेग्नम हो गया, लेकिन अब अगर हम मॉस की बात करते हैं तो अगर हम मॉस की बात करते हैं, ठीक है, ये मॉस है, ठीक है, तो कुछ ऐस जो मॉस होती है तो कभी-कभी क्या होता है कि इसका यूज किसमें होता है, इसका उपयोग एंटीबायोटिक में, anti sorry antiseptic, antiseptic, antiseptic के रूप में।
एंटीसेप्टिक के रूप में इनका उपयोग किया जाता है। ओके, हम्म, तो ये था इनका आर्थिक महत्व। और इसी के साथ हमने अपना ब्रायोफाइट भी पूरा कर लिया है। पूरा थ्योरी वाला था, पूरा थ्योरी वाला, कोई डायग्राम नहीं है ना, थोड़ा बोरिंग महसूस हो रहा होगा, लेकिन ये जो थ्योरी पार्ट होते हैं ना, ये क्या होते हैं बच्चा लोग, आप ध्यान दो, ये थ्योरी पार्ट होता है, ये क्या होता है, स्कोर वाले मार्क्स होते हैं ये, ठीक है, कि थ्योरी है, थ्योरी एक बार पढ़ लो, उससे क्या होता है, स्कोर गेनिंग मार्क्स होते हैं ये, ठीक है। तो इसीलिए क्योंकि डायग्राम में क्या होता है, डायग्राम कभी कभी भूल जाते हैं लेबलिंग करते हुए कि अरे यार ये जो लाइन थी इसका क्या नाम था, ये परत थी इसका क्या नाम था, इस संरचना का क्या नाम था। लेकिन जो थ्योरी होगी ना, थ्योरी अगर आप एक बार अच्छे से पढ़ लोगे तो ऐसे मार्क्स गेन करोगे सच में, ठीक है। ओके, तो टेरिडोफाइट जो होते हैं ये पादप जगत के क्या होते हैं, हम्म, ये पादप जगत के क्या होते हैं, ये सरीसृप होते हैं, ठीक है, सरीसृप, सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स, ठीक, यानी कि रेप्टाइल्स होते हैं। ओके, ठीक है जी, यहां तक हमने समझ लिया। अब क्या होता है, अब अगर हम इनके, चलो अच्छा, उसको आगे बढ़ाने से पहले एक और चीज, ये जो सरी, ये जो टेरिडोफाइटा होते हैं, ये क्या होते हैं, ब्रायोफाइट से एडवांस्ड होते हैं, ठीक है, उनसे क्या होते हैं, ये एडवांस्ड होते हैं। ये इन्होंने सोचा कि यार जो ब्रायोफाइटा थे उन्होंने कोशिश करी कि हम जल में से निकल के जमीन पे आ जाते हैं। उन्होंने क्या कोशिश करी, जल से निकल के जमीन पे आने की कोशिश करी। तो इन्होंने सोचा कि भाई जब वो कोशिश कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं। हाँ, कहते हैं ना कि मेहनत करने वालों की हार नहीं होती, तो बिल्कुल उसी तरीके से इनकी भी हार नहीं हुई। ये जमीन के साथ साथ क्या, ये जल के साथ साथ कहते हैं जमीन पे भी आ गए। इन्होंने भाई जब ब्रायोफाइटा आ सकता है तो हम क्यों नहीं आ सकते हैं, हम भी आ सकते हैं। तो ये जमीन पे भी आ गए, ठीक है, और ये क्या हो गए, एडवांस्ड हो गए। किन से, ब्रायोफाइटा से, ठीक है। ओके, चलो अगर अब इनके हम आवास के बारे में बात करते हैं, ठीक है, अगर पहला पॉइंट है इनके आवास के बारे में, मतलब जहां पर ये पाए जाते हैं, ठीक है, तो ये कहां पर पाए जाते हैं बताइए जल्दी से, कहां पाए जाते हैं ये? भाई देखो, आए तो ये जल में से ही है ना, तो कुछ ना कुछ क्वालिटीज क्या होंगी इनकी, जो जल से मिली हुई क्वालिटीज होंगी वो तो इनके पास रहेंगी ना। हाँ, तो ये क्या होते हैं कि जल की वजह से, ठीक है, उन क्वालिटीज की वजह से कहाँ पे मिलते हैं, नम जगह पर मिलते हैं, ठीक है, नम जगह पर मिलते हैं, या फिर हम कह सकते हैं छायादार, ठीक है, छायादार स्थान, ओके, ठीक है, छायादार स्थान हो गए, ठीक है, चलो ठीक है। अब अगर हम इसकी संरचना के बारे में बात करते हैं, इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं हम, तो इसके स्ट्रक्चर में क्या खास बात है? हम्म, इसकी संरचना में बताइए क्या खास बात है इसके स्ट्रक्चर में? तो भाई इसका जो मुख्य भाग होता है, यानी कि जो बॉडी होती है वो क्या होती है? बीजाणुद्भिद होती है, ठीक है। क्या होता है मुख्य भाग? मुख्य भाग क्या होता है? बीजाणु, बीजाणुद्भिद, ठीक है, यानी कि क्या बोलेंगे उसको हम? स्पोरोफाइट बोलेंगे, ठीक है, क्या बोलेंगे? स्पोरोफाइट, ठीक है, स्पोरोफाइट हो गया। इसका मतलब कि संरचना कैसी है? द्विगुणित है, ठीक है, कैसी संरचना है? द्विगुणित, द्विगुणित, ओके, ठीक है जी। इसकी संरचना क्या है? द्विगुणित है, ठीक है, द्विगुणित है, हम मान लेते हैं। अब क्या होता है, अगर हम इनके महत्व की बात करते हैं कि भाई इनका यूज क्या है, हम्म, तो इनका यूज क्या है, हम ये बोल सकते हैं कि इंडोर प्लांट्स होते हैं, ठीक है, इंडोर प्लांट्स, ठीक है, ये क्या होते हैं? इंडोर प्लांट्स होते हैं। अब ये इंडोर प्लांट्स है, इसका मतलब क्या है? ये सजावट के काम आते हैं। हम कह सकते हैं ना कि इंडोर प्लांट्स है तो ये किस काम आ रहे हैं? सजावट के काम आ रहे हैं ये, सजावट, ठीक है, सजावट के काम आते हैं, मतलब ये सजावटी पौधे हैं, ठीक है, सजावटी पौधे, क्योंकि इनमें क्या होती है? सिर्फ और सिर्फ लीव्स होती हैं। इनमें क्या मौजूद है? लीव्स मौजूद है, यानी कि पत्तियां मौजूद हैं, ठीक है। और ये क्या होते हैं? अपुष्पोद्भिद होते हैं, मतलब इसमें पुष्प नहीं होते हैं, ठीक। ये क्या होते हैं? आ, ओके, अगर हम नेक्स्ट पॉइंट देखें तो ये क्या है? ये अपुष्पोद्भिद। हाँ, दूसरा कलर उठाते हैं, कौन सा कलर ले? ओके, ठीक है, ये क्या होते हैं? अपुष्पोद्भिद होते हैं, ठीक है, कि और इनमें सिर्फ लीव्स होती हैं, इसका मतलब यहाँ पर नो फ्लावर्स, ठीक है, नो फ्लावर्स हो, करेक्ट, ओके। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, हम अपना फोर्थ पॉइंट देखते हैं। अगर हम इनकी संवहन ऊतक की बात करते हैं, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं हम? संवहन ऊतक, ठीक, संवहन ऊतक की बात करते हैं तो ये वो पौधे हैं जहां सबसे पहले क्या पाए गए थे? सबसे पहले इनमें जाइलम और फ्लोएम को देखा गया था, राइट? क्या देखा था हम सबने यहाँ पर? जाइलम, जाइलम और फ्लोएम, ठीक, जाइलम और फ्लोएम को सबसे पहले यहीं पर देखा गया था। ओके, चलो जी ठीक है, हम इस चीज से भी एग्री करते हैं। ओके, अब मुझे ये बताओ आप कि जो जाइलम और फ्लोएम होते हैं ये किस लिए यूज होते हैं, इनका यूज क्या है एक प्लांट की बॉडी में? जल्दी जल्दी फटाफट कमेंट्स में बताओ कि इनका क्या यूज होता है, बताइए आप। ओके ठीक है, जिनको मालूम है वो कमेंट कीजिए और जिनको नहीं पता है तो, तो उनके लिए मैं बताती हूँ कि भाई ये जो जाइलम होता है ये क्या होता है, ये वाटर ट्रांसपोर्ट करता है, यानी कि जल परिवहन का काम करता है, ठीक है। और जो फ्लोएम होता है क्या करता है, ये फूड यानी कि भोजन का परिवहन करता है, ठीक है, ये जल का और ये भोजन का करता है, ठीक है। ओके, यहां तक समझ में आया सभी को? आगे बढ़े, चलो बढ़ते हैं आगे। फिर हम देखते हैं भाई, चलो एक और चीज है यहाँ पर जिसके बारे में हम बात करते हैं कि इनके पास क्या होता है। नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं, चलो। ओके, अब इनके पास क्या होता है, हम बात करते हैं कि भाई इनके पास क्या मौजूद है, वास्तविक, क्या वास्तविक जड़, पत्तियां, हाँ, और क्या मौजूद है इनके पास, जड़, पत्तियां और तना, ठीक है। ओके चलो, और इसके बाद क्या मेन चीज आती है यहाँ पर, इसके बाद मेन बात ये आती है कि भाई ये क्या होते हैं, ये पुष्प वाले पौधे नहीं होते हैं, ठीक है। ये क्या है, पुष्प वाले पौधे नहीं हैं, पुष्प वाले पौधे नहीं हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या, इसमें क्या बीज भी नहीं है, इसमें क्या बीज, ये बीज वाले पौधे भी नहीं होते हैं, ठीक है। चलो यहां तक क्लियर सबको। इसके बाद एक और मेन चीज आती है, क्या चीज आती है, चलो देखते हैं। तो इसके बाद हम क्या बात करते हैं भाई कि टेरिडोफाइट वर्ड, ठीक है। अगर हम इस टेरिडोफाइट की बात करते हैं, टेरिडोफाइट, अगर हम इस टेरिडोफाइट की बात करते हैं तो ये क्या है, ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ है। कौन कौन से दो शब्द, कौन कौन से दो शब्द, हम्म, गलत हो गया। ओके, तो भाई टेरिडो और फाइट, टेरॉन और फाइट, ठीक है। तो ये टेरॉन का मतलब है, टेरॉन का मतलब क्या है भाई, टेरॉन का मतलब है टेरॉन, हाँ, टेरॉन का मतलब क्या होता है, टेरॉन का मतलब होता है आपके फेदर, क्या है? फेदर, ठीक है, टेरॉन का मतलब क्या है? फेदर। और ये जो फाइटर है इसका फाइटॉन क्या है? फाइटॉन, इसका मतलब प्लांट, जिसको हम दोनों को मिला के क्या बोल सकते हैं? हम इन दोनों को मिला के बोल सकते हैं भाई कि पंख जैसी, पंख जैसी पत्तियों वाले, पत्तियों वाले पौधे। ओके, पंख जैसे पत्तियों वाले पौधे। अब यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग सी बात आती है, जल्दी बताओ कौन सी इंटरेस्टिंग सी बात कहना चाहती हूं मैं। क्या आप थोड़ा सा गेस कर सकते हो? थोड़ा सा गेस वर्क? हाँ, नहीं कर सकते? चलो ठीक है, मैं बताती हूँ हम्म, कि भाई यहाँ पर ये जो दो रीजंस हैं, ये जो दो रीजंस हैं, ठीक है, ये दो रीजंस की वजह से क्या है कि भाई इसकी वजह से क्या है, इनको क्या बोला गया है? वेस्कुलर, इसको बोला गया है वेस्कुलर, वेस्कुलर क्रिप्टोगैम, ठीक है, वेस्कुलर क्रिप्टोगैम। अब यहां पर एक और बढ़िया सा ट्विस्ट आ जाता है। कौन सा ट्विस्ट आता है? तो भाई यहाँ पर मजेदार बात ये आती है कि हमारे मिस्टर हीरो, हम्म, कौन थे हमारे हीरो? लीनियस जी, लीनियस, ठीक है। तो ये जो हमारे मिस्टर हीरो थे लीनियस, इन्होंने क्या किया था भाई, इन्होंने 1759 में सबसे पहले एक शब्द दिया था। हम्म, इन्होंने एक शब्द दिया था, कौन सा था वो शब्द? वो शब्द था क्रिप्टोगैम। इस शब्द का यूज सबसे पहले इन्होंने किया था लीनियस जी ने, ठीक है, क्रिप्टोगैम का यूज किया था। किस वजह से किया था कि भाई ये पुष्प और बीज के बिना वाले पौधे हैं, ठीक है, क्या ये पुष्प और बीज के बिना वाले पौधे हैं? तो इसी वजह से क्या किया था भाई, इन्होंने क्रिप्टोगैम का यहाँ पर यूज किया था, ठीक है, ओके। अगर हम यहाँ पर एग्जाम्पल की बात करते हैं तो एग्जाम्पल क्या लिख सकते हैं हम? एग्जाम्पल लिख सकते हैं इसका हम, एग्जाम्पल क्या लिखें? हाँ, क्या एग्जाम्पल है? पहला शब्द तो मैंने लिख ही दिया है, क्या है जल्दी बताइए। एग्जाम्पल है मार्सिलिया। हम्म, क्या है? कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? दूसरा कलर उठाते हैं। हम्म, बताओ भाई, मैंने पहला शब्द लिख दिया है। हम्म, पहला शब्द लिख दिया, दूसरा बताओ इसके आगे। मार्सी, अब मार्सिलिया, क्या भाई मार्सिलिया। हम्म, तो इसका एग्जाम्पल क्या हुआ? मार्सिलिया। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, ठीक है ना। ओके, चलो अब अगला देखते हैं कि हम क्या बात करते हैं। तो फिर चलो देखते हैं कि बेसिकली ये स्लाइड हमसे क्या कहना चाहती है। नेक्स्ट वाली ये हमको क्या बताना चाहती है, तो चलो आगे बढ़ें, थोड़ा सा इनके बारे में जानते हैं और देखते हैं कि भाई सबसे पहला इसका क्या बोले हम कि भाई ये क्या है, ये सजावट में महत्वपूर्ण होते हैं। हम्म, इनका क्या है, सजावट में महत्व है। सजावट में क्या है इनका महत्व है। ठीक है, पहला पॉइंट तो ये हो गया हमारे पास। ओके, ये सजावटी पौधे हैं, सजावट में ये काम आते हैं, करेक्ट। ओके, उसके बाद अगर हम सेकंड पॉइंट देखेंगे तो फूल वाले जो ज्यादातर होते हैं जैसे कि फर्न, तो फूल वाले जैसे फर्न, ये क्या करते हैं, फर्न सजाने के काम आते हैं, है ना। ये क्या होते हैं, सजाने के काम आते हैं, सजाने के काम आते हैं। ठीक है, ओके। अगर हम अब सेकंड के बाद थर्ड पॉइंट पे आते हैं तो थर्ड पॉइंट में इनके बारे में हम क्या बोल सकते हैं? हाँ, हम बोल सकते हैं कि भाई जो स्थल पर, जो स्थल पर उगने वाले सबसे पौधे, सबसे पहले पौधे हैं, हम्म, ये कह सकते हैं हम कि भाई ये क्या है, स्थल पर उगने वाले, उगने वाले सबसे पहले यानी कि सर्वप्रथम पौधे हैं। ठीक है, ओके, ये हो गया हमारा थर्ड इसका पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट में देखते हैं कि हम क्या कह सकते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट में हम कह सकते हैं भाई कि जो जीवाश्मी रिकॉर्ड के हिसाब से, अगर हम जीवाश्मी रिकॉर्ड के हिसाब से बात करते हैं इनके बारे में, जीवाश्मी रिकॉर्ड, ठीक है, रिकॉर्ड के हिसाब से क्या है भाई, हाँ, जीवाश्मी रिकॉर्ड के हिसाब से क्या है, जो टेरिडोफाइट्स हैं, हम्म, जो टेरिडोफाइट हैं, जो टेरिडोफाइट है वो क्या है, 350 मिलियन वर्ष पुराने हैं। 350 मिलियन से ज्यादा मतलब ईयर्स हो गया है इनको, किस पे, अर्थ के ऊपर, ठीक है। तो ये क्या है, 350 मिलियंस, 350 मिलियंस वर्ष पूर्व, ठीक है, वर्ष पूर्व, ठीक है, प्रभावी वनस्पति थे, ठीक है, क्या थे, प्रभावी, प्रभावी वनस्पति, प्रभावी वनस्पति थे ये, ठीक है, वनस्पति, ओके, ठीक है, ओके। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या बोल रहा है। नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो नेक्स्ट हम कौन सा कलर उठाते हैं, ठीक है। अब जो टेरिडोफाइट होता है, ठीक है, अब अगर बात करते हैं जो टेरिडोफाइट है, टेरिडोफाइट, इनके अंतर्गत, इनके अंतर्गत कौन आता है, तो भाई इनमें आता है अपना हॉर्सटेल तथा फर्न, ठीक है, हॉर्सटेल तथा फर्न, ठीक है, ये इसके अंदर आते हैं, ठीक है, ओके। अब ये क्या होते हैं जो टेरिडोफाइट्स होते हैं, अगर हम इनकी बात करते हैं, टेरिडोफाइट्स की ही हम बात कर रहे हुए हैं, तो ये जो टेरिडोफाइट है, हमने इनके बारे में क्या बात करी, कहाँ पाए जाते हैं, हमने बात करी कि ये नम और छायादार स्थानों पे पाए जाते हैं, है ना, यही बात करी अभी हमने। चलो लिख लेते हैं फिर इसको भी। कहाँ पाए जा रहे हैं ये, ठंडे गीले छा-, छायादार, ठंडे गीले, हाँ, छायादार स्थानों पर, ठीक है, पाए जाते हैं या वहां पर उगते हैं, ठीक है, ओके। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमसे क्या बोलना चाह रहा है भाई, कि जबकि कुछ रेतीली मिट्टी में भी पाए जाते हैं, है ना, एकदम अमेजिंग चीज कि भाई ये कहाँ से आए हैं उठ के, ये आए हैं पानी से, जल से। इन्होंने क्या कोशिश करी कि जमीन पे भी रहते हैं, हम्म, लेकिन जमीन पे कहाँ पर, जहां पर क्या होती है, छाया होती है, नमी होती है, वहां पर, है ना। लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने सोचा कि चलो ठीक है, अब नमी वाली जगह से निकल के हम कहाँ चलते हैं, कुछ रेत वाली मिट्टी वाली जगह पे भी देखते हैं कि क्या हम वहां पे रह सकते हैं। तो सरप्राइजिंगली क्या हुआ कि ये वहां पे भी रहने लग गए। हम्म, तो ये कहाँ कहाँ पे रहने लग गए ये, ये कुछ जो होते हैं इनमें से रेतीली, रेतीली, बोलो कि मैम ऐसी सिली सिली मिस्टेक्स करती रहती हैं, हम्म, कोई बात नहीं, रेतीली मिट्टी वाले स्थानों पे भी पाए जाते हैं। ठीक है, ओके, ठीक है, वाले स्थानों पे भी पाए जाते हैं। अब इनमें क्या होता है, वास्तविक तना, ऐसी लिख देते चलो यहाँ पे, हाँ, वास्तविक तना और पत्तियां, वास्तविक तना, पत्तियां और मूल होती हैं। ठीक है, सब क्या होती है, अलग अलग होती है। ओके, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। एट पॉइंट हमने यहाँ पे कवर किए हैं। चलो उसके बाद देखते हैं कि अगर हम इनके अंगों को देखें तो सुस्पष्ट यानी कि बिल्कुल क्लियरली आप वहां संवहन ऊतक देख सकते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या देख सकते हैं नाइन पॉइंट में, सुस्पष्ट संवहन ऊतक, संवहन ऊतक। ओके, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल क्लियरली देख सकते हैं, राइट। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या होता है, यहाँ पर जो होती हैं पत्तियां, पत्तियां क्या होती है, छोटी होती हैं। जो छोटी होंगी उनको क्या कहेंगे, लघु पर्ण कहेंगे। ठीक है, यहाँ पर जो पत्तियां छोटी होती हैं, पत्तियां जो छोटी होती हैं उनको क्या बोलेंगे, लघु पर्ण। ठीक है, लघु पर्ण, जैसे कि स्लैजिनेला। ठीक है, क्या एग्जाम्पल हुआ, स्लैजिनेला, नहीं, हाँ स्लैजिनेला, स्लैजिनेला। ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल हुआ। और जो बड़ी होती हैं, ठीक है, जो पत्तियां क्या होती हैं, बड़ी होती हैं, उन्हें क्या बोलोगे आप, वृहत पर्ण। ठीक है, क्या बोलोगे, वृहत पर्ण। ठीक है, वृहत पर्ण हो सकती है, जैसे कि फर्न्स में होती है। ठीक है, क्या एग्जांपल लिख सकते हैं, फर्न। ओके, ठीक है, चलिए ठीक है। उसके बाद आते हैं अपने इलेवेंथ पॉइंट पे कि हम इसमें क्या क्या इंक्लूड कर सकते हैं। और तो इसमें हम क्या कह सकते हैं भाई, जो स्पोरोफाइट में क्या होता है, बीजाणुधानी होती है यहाँ पर। हाँ, स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट यहाँ क्या होती है, स्पोरोफाइट में बीजाणुधानी, बीजाणुधानी होती है। ठीक है, बीजाणुधानी होती है। पत्ती की तर, पत्ती की तरह के बीजाणुधानी, ठीक है, पत्ती की तरह के बीजाणु पर्ण पर लगी रहती है। पत्ती की तरह, पत्ती की तरह क्या होते हैं, तरह के बीजाणु पर्ण लगे रहते हैं।
ठीक है, उसके बाद होता है भाई जो कुछ टेरिडोफाइट्स होते हैं उनमें क्या होता है कि जो बीजाणु पर्ण होते हैं वो क्या होते हैं, सघन होकर, कुछ में क्या होते हैं जो बीजाणु पर्ण होते हैं, बीजाणु पर्ण, बीजाणु पर्ण जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो सघन होकर, सघन होकर एक सुस्पष्ट यानी कि बिल्कुल क्लियर, सुस्पष्ट रचना बनाते हैं, रचना बनाते हैं। ठीक है, जिन्हें क्या कहते हैं हम, शंकु कहते हैं। ठीक, क्या बोला उनको हमने, शंकु बोला, शंकु बोलते हैं उनको। ठीक है, अब क्या होता है भाई कि अगर हम इनका एग्जाम्पल लेते हैं तो हमने क्या बात करी, स्लैजिनेला और इक्विसिटम। इसका एग्जाम्पल क्या हो गए, स्लैजिनेला, हम्म, स्लैजिनेला, और दूसरा क्या हुआ, एक्विसिटम, एक्विसिटम। ठीक है, एक्विसिटम, ये दो क्या हो गए, इसके एग्जाम्पल्स हो गए। यहां तक सभी को क्लियर? हाँ, किसी को कोई डाउट? और डाउट है तो क्या करना है, तो अपने को क्या करना है, Doubtnut में आना है, क्योंकि हम आपको यही मिलेंगे, है ना। हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भाई बीजाणुधानी की। ठीक है, चलो अब बात करते हैं कि बीजाणुधानी में स्थित, इसी से लिख लेते हैं। चलो अगर हम देखें भाई कि बीजाणुधानी, बीजाणुधानी में स्थित, में स्थित, हम्म, क्या बीजाणु क्या होंगे यहाँ पर, क्या होते हैं बीजाणुधानी में, बीजाणु मात्र कोशिका। ठीक है, बीजाणु मात्र कोशिका। ठीक है, इनमें क्या होता है बीजाणु मात्र कोशिकाओं में, हाँ यहां पर क्या होता है, मियोसिस के कारण बीजाणु बनते हैं। यहां पर क्या होता है, मियोसिस, हाँ मियोसिस के कारण क्या बन रहे हैं, मियोसिस के कारण क्या बन रहे हैं यहाँ पर, बीजाणु बनते हैं, बीजाणु बनते हैं।
ठीक है, ओके जी, ठीक है। चलो अगर इसके बाद हम देखते हैं तो हम क्या देखेंगे भाई कि भाई बीजाणु जो होते हैं वो अंकुरित होने पर एक अस्पष्ट, ये जो बीजाणु हैं ये अंकुरित होने पर, अंकुरित होने पर क्या कर रहे हैं, ये एक अस्पष्ट, अस्पष्ट छोटा, छोटा क्या, बहु कोशिकीय, बहुकोशिकीय क्या, मुक्त जीवी, मुक्त जीवी, ठीक है, जो कि क्या ज्यादातर प्रकाश संश्लेषी, हाँ प्रकाश संश्लेषी, ठीक है, ज्यादातर क्या होता है प्रकाश संश्लेषी, संश्लेषी की गलत हो गई ना स्पेलिंग, सही तो थी, <laughs> प्रकाश संश्लेषी थैलस, क्या हो गया थैलस, युग्मकोद्भिद, ठीक है, क्या हुआ, युग्मकोद्भिद, ठीक है, युग्मकोद्भिद बनाते हैं, जिसे, जिसे क्या कहते हैं, प्रोथैलस, प्रोथैलस, ठीक है, जिसे प्रोथैलस कहते हैं। अब क्या होता है कि ये जो युग्मकोद्भिद है इनको उगने के लिए क्या चाहिए, इनको उगने के लिए भाई ठंडा, गीला, ठीक है, और छायादार स्थान चाहिए होता है। ये जो युग्मकोद्भिद है इनको क्या चाहिए, ठंडा, गीला और छायादार स्थान चाहिए होता है, वरना ये वहां पर नहीं उगेंगे जहां ये सब क्वालिटीज इनको नहीं मिलेंगे। ये कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते भाई अपने साथ, ठीक है। इन्होंने बोला मुझे ऐसी जगह चाहिए तो ऐसी ही चाहिए बस, ठीक, ओके। चलो नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे आके क्या बात करते हैं भाई कि जो इनकी विशिष्ट क्या होती है, इनकी विशिष्ट क्या होती है, सीमित, हाँ, आवश्यकताएं जो होती हैं, आवश्यकताएं एवं निषेचन, एवं निषेचन, ठीक है, इसके लिए किसकी जरूरत है इनको, जो इनकी आवश्यकताएं हैं और निषेचन की क्रिया है उसके लिए किस पर डिपेंड रहते हैं, ब्रायोफाइटा की तरह पानी पे डिपेंड रहते हैं। तो किसकी जरूरत है इनको, जल की जरूरत है, ठीक है, जल की जरूरत है जिसके लिए इनको। ओके, तो इनको अपनी आवश्यकता और निषेचन को पूरा करने के लिए क्या करना पड़ता है? जल में जाना पड़ता है, ठीक है। ओके, ठीक है, चलो, जिसके कारण क्या होता है भाई कि जीवित टेरिडोफाइट, जीवित टेरिडोफाइट का जो फैलाव होता है, हम्म, जीवित टेरिडोफाइट का जो फैलाव होता है वो सीमित होता है, क्योंकि भाई ये बिना पानी के तो कर ही नहीं पाएंगे ना निषेचन, यानी फर्टिलाइजेशन कैसे करेंगे बिना पानी के। तो इनका जो मतलब वो एरिया होता है ना, वो क्या होता है, सीमित रह जाता है, लिमिटेड रह जाता है कि भाई ठीक है, अगर इतने हिस्से में पानी है तो हम यहीं रहेंगे, हम इससे बाहर जाएंगे ही नहीं, हम लक्ष्मण रेखा को क्या नहीं करेंगे, क्रॉस नहीं करेंगे, ठीक है। कर दी तो क्या होगा कि भाई ये वहां पे जीवित रह ही नहीं पाएंगे। हम्म, तो इसी वजह से जो इनका एरिया होता है, क्षेत्र होता है, वो कम रह जाता है। करेक्ट? यहां तक कोई डाउट नहीं है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, आगे बढ़ते हैं। आगे अब क्या देखते हैं हम, क्या बात करते हैं भाई कि जो युग्मकोद्भिद होता है, युग्मकोद्भिद, हाँ, यहाँ क्या हो रहा है, नर और जो मादा अंग है, नर और मादा अंग जो है वो क्या है, पुंधानी और नर के लिए क्या हो गया, पुंधानी हो गया, हम्म, और मादा के लिए क्या हो गया, स्त्रीधानी। ओके, मादा के लिए क्या हो गया, स्त्रीधानी हो गया, ठीक है। नर के लिए क्या है, पुंधानी, और मादा के लिए क्या है, स्त्रीधानी, ठीक है। देखो स्त्री से समझ रहे हो ना, फीमेल, ठीक है, हम्म, और पु से क्या हो गया, पुरुष, है ना। तो इस चीज में कंफ्यूजन मत रखना बिल्कुल भी भाई, नर से मतलब पुंधानी और मादा से मतलब स्त्री, ये चीज याद रखना, मादा स्त्री ही होती है ना। हाँ, हम्म, चलो उसके बाद क्या होता है, जो पुंधानी होते हैं, ठीक है, पुंधानी से क्या निकलते हैं, पुमड़ू, ठीक है। ये जो पुंधानी है इससे क्या निकले, पुमड़ू निकलते हैं, ठीक है। जो पुमड़ू निकलते हैं वो क्या करते हैं, ये पुमड़ू निकलने के बाद, निकलने के बाद क्या करते हैं ये, हाँ जी, निकलने के बाद ये क्या करेंगे, स्त्री धानी के पास जाएंगे, ठीक है। कहाँ जा रहे हैं ये, स्त्री धानी के पास जा रहे हैं, स्त्री धानी के पास जाएंगे, ठीक है। और जिसके लिए इन्हें किसकी जरूरत होगी, बताओ किसकी जरूरत होगी, अभी मैंने ऑलरेडी बताया है कि निषेचन के लिए इनको किसकी जरूरत होती है, जल्दी जल्दी बताओ किसकी जरूरत होगी, जल की जरूरत है ना। हाँ, तो स्त्री धानी पे जाने के लिए इनको जल की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब क्या होता है, ये जो स्त्री धानी होते हैं उनमें क्या होता है, अंडे होते हैं, ठीक है। ये जो स्त्री धानी होता है इसमें क्या होते हैं, अंडे होते हैं, ठीक है, अब अंडे क्या होते हैं, नर युग्मक के साथ क्या करते हैं, संलयन करते हैं। ठीक है, ये क्या करेंगे, अंडे नर युग्मक के साथ क्या करेंगे, ये संलग्न हो जाएंगे। ठीक है, और संलग्न होने के बाद क्या करेंगे, युग्मनज बनाएंगे। अ, हम्म, युग्मनज मतलब युग्मनज यानी कि जाइगोट। क्या बना दिया इन्होंने, जाइगोट बना दिया। ठीक है, फिर जो ये युग्मनज है, अगर हम फिर इस युग्मनज की बात करते हैं तो भाई ये जो युग्मनज है, हम्म, ये क्या होगा, बहुकोशिक होगा। इसको यही लिख देते हैं हम, क्या हुआ ये, बहुकोशिक। ठीक है, ये बहुकोशिक हो गया, सुस्पष्ट होता है ये। दूसरे कलर से लिख दें क्या, हाँ चलो दूसरे कलर से लिख देते हैं, फिर आप बोलोगे मैम हमको ना दिखाई नहीं दिया। ये क्या होते हैं, हम बहुकोशिक, बहुकोशिक, बहुकोशिक हो गए ये। ठीक है, और क्या हो गए, सुस्पष्ट हो गए, यानी कि क्लियर दिखते हैं, बिल्कुल सुस्पष्ट हो गए। ठीक है, और क्या होता है, स्पोरोफाइट। हम्म, क्या हुआ, स्पोरोफाइट। ठीक है, स्पोरोफाइट्स बन जाता है यहाँ पे। तो क्या होता है, जब ये सब चीजें होती हैं तो ये टेरिडोफाइट कहाँ पहुंच जाता है, अपनी प्रभावी अवस्था पे पहुंच जाता है। ठीक है, ये कहाँ पहुंचा, ये जब सब चीजें वहां मिल गई उसको प्रभावी प्रवस्था में पहुंच जाता है। ठीक है, यहां तक सबको क्लियर, कोई डाउट? और डाउट हो तो क्या करना है अपने को, हर बार की तरह Doubtnut करना है बच्चा। हाँ तो चलिए Doubtnut करते हैं। ओके चलो अब क्या देखते हैं, जो अधिकांश टेरिडोफाइट होते हैं, हाँ आगे बढ़ते हैं। चलो, जो अधिकांशतः टेरिडोफाइट होते हैं, जहां पर क्या होता है टेरिडोफाइट्स में, टेरिडोफाइट यहां पर क्या होता है, स्पोर जो होता है, हाँ स्पोर जो होता है वो क्या होता है, एक ही प्रकार के होते हैं। यहाँ पे ये जो स्पोर होते हैं वो क्या होता है, एक जैसे होते हैं। हम्म, ये क्या हुए, एक ही प्रकार के होते हैं। ठीक है, उन पौधों को हम क्या बोलते हैं जो एक प्रकार के जिनमें होते हैं स्पोर्स, क्या बोलेंगे उनको भैया? हम्म, आजा, यहाँ आ गया है ना। ठीक है, तो उनको क्या बोलेंगे हम, समबीजाणुक। ठीक है, सम बीजा, आहा, समबीजाणुक बोलेंगे उनको। ओके, बीजाणुक क्या बोलेंगे? समबीजाणुक कहेंगे उनको, ठीक है। ओके, अब क्या है भाई, अगर हम नेक्स्ट देखें तो जो स्लेजिनेलम होता है, ठीक है, स्लेजिनेलम और सैल्विनिया, हाँ स्लेजिनेलम, स्लेजिनेलम और क्या हो गया? सेल्विनिया, सेल्विनिया, ठीक है। ये क्या होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। हम्म, ये क्या होते हैं? दो प्रकार के, दो प्रकार, ठीक है। क्या हो गया? पहला वृहद, पहला क्या हुआ? वृहद, ठीक है, यानी कि बड़े, ओके, और छोटा, और दूसरा क्या हो गया? लघु, हाँ लघु, लघु यानी कि छोटे स्पोर, छोटे, ठीक है। दो प्रकार के स्पोर हो गए, एक तो वृहद यानी कि बड़े स्पोर और एक लघु यानी कि छोटे स्पोर, ठीक है। ओके, अब जिन्हें हम क्या बोलते हैं, इनको क्या बोलेंगे? यहाँ पर दो टाइप के स्पोर्स पाए जा रहे हैं ना, हाँ दो टाइप के स्पोर्स पाए जा रहे हैं यहाँ पे, तो इनको क्या बोले हमने? तो इनको हमने क्या नाम दिया? विषम, विषम बीजाणु, बीजाणु, ठीक है, विषम बीजाणु बोला इनको हमने। ओके, यहां तक ये सारे पॉइंट्स क्लियर आपको बिल्कुल होने चाहिए, ठीक है। एक एक लाइन लिख के दिखाइए। हम्म, ओके, चलो अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके जीवन चक्र की ओर देखते हैं। हम्म, चलो इसका जीवन चक्र देखते हैं कि भाई ये हमसे क्या बोलना चाहता है, तो चलो इसको भी देख लेते हैं। अब सपोज करो भाई कि ये क्या है, ये एक पेड़ है, ठीक है, ये इसकी क्या है, लीव्स है, ठीक, ये बड़ी लीव्स हो गई, ये क्या हो गई, छोटी लीव्स हो गई। ओके, ये बड़ी लीव्स हो गई और ये छोटी लीव्स हो गई, ठीक है, ये पेड़ है। ओके, चलो ये पेड़ हो गया हमारा। हाँ, अब ये क्या है, ये बड़ी पत्तियां हैं, बड़ी पत्ती, ठीक है, ये बड़ी पत्ती हो गई। ये क्या हो गई, छोटी पत्ती हो गई, ठीक है, ये क्या हो गई, छोटी पत्ती हो गई। और अगर हम पूरे पेड़ की बात करते हैं बच्चा, हाँ, इस पूरे पेड़ की बात करते हैं तो ये क्या है, ये टू एन है, ठीक है, ये क्या है, टू एन है, हम्म, यानी कि क्या ये द्विगुणित पौधा है ये, ठीक है, अगर हम इस पेड़ की बात कर रहे हैं तो। ओके, तो यहां पर क्या हुआ भाई कि अगर हम यहाँ पर इसके जीवन चक्र की बात करते हैं तो इसकी जो मुख्य संरचना है, हाँ, इसकी क्या है, मुख्य पादप संरचना इसकी, ठीक है। ये क्या है? बीजाणुद्भिद है, ठीक है। क्या है इसकी संरचना? बीजाणुद्भिद। लिख लेते हैं, चलो, बीजाणुद्भिद, ठीक है। बीजाणुद्भिद मतलब टू एन है ना, टू एन। अब हमने क्या बात करी कि यहाँ पर क्या है, दो टाइप्स की लीव्स पाई जाती हैं, दो प्रकार की पत्तियां पाई जाती हैं यहाँ पर, यही बात करी हमने। हाँ, क्या पाई जा रही है? दो प्रकार की पत्तियां, दो प्रकार की पत्तियां, ठीक है। क्या पाया जाता है? दो प्रकार की पत्तियां। अब वो दो प्रकार कौन कौन से बताइए जल्दी से। हाँ, एक क्या हो गया अपना, छोटी हो गई, हाँ क्या छोटी पत्तियां हो गई एक, और दूसरी क्या हुई, बड़ी हो गई, ठीक है। दूसरी क्या हो गई, बड़ी पत्तियां हो गई हैं, ठीक है, ओके। हाँ जी, तो हमने क्या बात करी कि ये क्या है, दो प्रकार की पत्तियां, दो जो आ, दो जो टाइप की लीव्स हैं वो कौन सी है, एक छोटी है और एक बड़ी है, ठीक है। तो ये जो छोटी वाली लीफ है, ठीक है, छोटी वाली पत्ती है, तो इसको क्या बोलेंगे अपन, छोटी वाली को इसको क्या बोलेंगे, हाँ इसको हम बोलेंगे भाई लघु पर्ण, ठीक है। लघु मतलब क्या होता है, छोटा, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे अपन, लघु पर्ण बोलेंगे, ठीक। और ये जो बड़ी वाली पत्ती है इसको क्या बोलेंगे हम, दीर्घ, दीर्घ पर्ण, ठीक है। दीर्घ मतलब क्या होता है, लंबी, ठीक है, कहते हैं ना दीर्घ आयु यानी कि लंबी आयु, ठीक है। तो दीर्घ मतलब क्या हुआ, लंबी, ठीक है। तो दो प्रकार की लीव्स है यहाँ पर, एक है छोटी एक है बड़ी। छोटी को लघु पर्ण बोलेंगे और बड़ी को क्या बोलेंगे, दीर्घ पर्ण बोलेंगे, ठीक है, ओके। इसके बाद चलो देखते हैं यहाँ पर क्या देखते हैं कि अगर हम इसकी बात करते हैं, जो छोटी वाली लीफ है इसकी बात करते हैं हम, तो यहाँ पर क्या होता है, लघु बीजाणु संरचना होती है, ठीक है। यहाँ क्या हुई, लघु बीजाणु संरचना यहाँ पर मौजूद होती है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, जो हमारी बड़ी वाली पत्ती है यहाँ पर क्या होती है, हम्म, यहाँ पर गुरु बीजाणु, ठीक है। यहाँ क्या हुआ, गुरु बीजाणु, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर जब लघु बीजाणु संरचना होती है तो इसका मतलब क्या है कि ये क्या है, हमारा मेल पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, लघु बीजाणु, तो हम कह सकते हैं कि ये क्या है, नर जो है नर संरचना है, है ना, ठीक है। तो जो नर संरचना है यानी कि इसको क्या कहेंगे हम, पुंधानी बोलेंगे, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे हम, पुंधानी बोलेंगे। और ये जो फीमेल वाला स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलोगे आप, इसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे, स्त्री धानी, ओके, इसको क्या बोला हमने? स्त्रीधानी बोला, और इसको क्या बोला? पुंधानी बोला, ठीक है। अब क्या होता है, क्या होता है यहाँ पे बताओ? अगर यहाँ पे स्त्रीधानी है या पुंधानी है तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई ये क्या है, नर संरचना है, और ये क्या है, मादा संरचना है, ठीक है। ओके चलो, अब यहाँ पर क्या होगा, ये जो यहाँ पर जो होता है आ, मतलब यहाँ जो ये गुरु बीजाणुधानी है यहाँ पर, वो क्या है, वो टू एन है यहाँ पे, ठीक है। कौन सी संरचना है, टू एन है, ठीक है, ओके। और यहाँ पर ये क्या है, ये भी अपना टू एन हो गया है, ठीक है। तो जब यहाँ पर क्या होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा। जब यहाँ पर क्या हुआ, अर्धसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है। अर्ध का मतलब क्या बताया था, अर्ध मतलब होता है आधा, और समसूत्री मतलब सम मतलब सेम रहना उस चीज को, अर्ध का मतलब आधा हो जाना, ठीक है। तो जब यहाँ पर समसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है, उसके बाद क्या होगा, हम्म, तो यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन होने के बाद जो पुमड़ू है, पुमड़ू किससे मिल रहा है अपन को, पुंधानी से मिल रहा है इससे, ठीक है, पुमड़ू इससे मिल रहा है, ठीक है। ये क्या है, हम्म, ये मेल, ये क्या है, नर युग्मक है, और अपने को स्त्रीधानी से क्या मिला, अपने को अंडू मिला, ठीक है। ये क्या है अंडू, हाँ ये क्या है, ये मादा युग्मक है, ठीक है। अब क्या होगा, दोनों से हमें दोनों चीजें मिल गई हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा कि ये जो पुमड़ू है और ये जो अंडू है, ये दोनों क्या बनेंगे, अगुणित बनेंगे, क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ था, अर्धसूत्री विभाजन हुआ था। तो ये क्या कहेंगे हम, ये भी एन हो गया है हमारा और ये भी एन हो गया है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ जो प्रवस्था आई है वो कौन सी आई है प्रवस्था, तो इस प्रवस्था का नाम हम क्या बोलेंगे, हम्म, तो यहाँ पे जो प्रवस्था आई है वो है युग्मकोद्भिद प्रवस्था, ठीक है, युग्मकोद्भिद प्रवस्था यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है, ओके। अब जब यहाँ पर निषेचन की क्रिया होगी, मतलब कि यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होगा पुमरू का और जो अपना अंडू है, इसका जब क्या होगा, संलयन होगा, ठीक है। तो संलयन के बाद क्या होगा, ये वापस कौन सी प्रवस्था में पहुंच जाएंगे, ये जो है संलयन के बाद वापस बीजाणुद्भिद प्रवस्था में पहुंच जाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एन था और यहाँ यहाँ पर एन था और यहाँ पर एन था, ठीक है। तो जब वापस इनके बीच में संलयन होगा तो कहाँ पहुंचेंगे ये, ये पहुंच जाएंगे वापस बीजाणुद्भिद प्रवस्था में, यानी कि जहां पर क्या था, टू एन था, यानी क्या था, ये द्विगुणित प्रवस्था थी, ठीक है, ओके। यहाँ तक सभी को क्लियर है? ओके, आगे बढ़े, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और अब क्या देखते हैं हम, आ, ओके, अब हम बात करते हैं जीवन चक्र के बारे में, ठीक है। तो जीवन चक्र के बारे में हमने भी जो बात करी थी वो यहाँ टेक्स्ट में सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। चलो एक बार देख लेते हैं कि ये क्या कहना चाहता है हमसे। तो ये हमको बोल रहा है जो टेरिडोफाइट्स के जीवन काल में जो परिवर्तन होता है, मतलब पीढ़ी का जो परिवर्तन होता है, उसे हम किस नाम से जानते हैं? मेटाजेनेसिस के नाम से जानते हैं। जो भी चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है, उसके लाइफ साइकिल में, वो क्या कहलाएगा? मेटाजेनेसिस कहलाता है। अब जो बीज देने वाले पौधे होते हैं वो क्या होते हैं? काई की तरह ही एक द्विगुणित पीढ़ी होती है, मतलब ये क्या होता है? टू एन जनरेशन होती है, ठीक है, जो एक अगुणित पीढ़ी के साथ बारी बारी से होती है। मतलब क्या था, एन और एन मिलके क्या बना रहे हैं? टू एन बना रहे हैं ना, तो यहाँ पर उसी के बारे में बात हो रही है, ठीक है। फिर द्विगुणित पीढ़ी स्पोरोफाइट है, ठीक है, हमने ये बात करी थी अभी कि वो स्पोरोफाइट होता है। हम्म, अब क्या होता है, जो बीजाणुओं का उत्पादन करता है, यानी कि जो बीजाणु होता है उनको क्या करता है? प्रोड्यूस करता है ये, करेक्ट, ओके। अब अगुणित पीढ़ी जो होती है क्या होती है? गैमेटोफाइट होती है, ठीक है, जो क्या होता है, जो युग्मक पैदा करती है, ठीक है, ओके। अब स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट दोनों क्या है? स्वतंत्र है, मतलब फ्री होते हैं और स्वतंत्र जीवन जीते हैं, यानी कि फ्रीली रहते हैं ये, ठीक है, ओके। यहां तक सभी को क्लियर? ये सब वो है जो हमने अभी क्या डायग्राम से समझा था, ठीक है। चलो अब एक और टॉपिक है वर्ग, जिसको हम फटाफट से क्लियर, मतलब फटाफट से इसको देख लेते हैं कि ये है क्या। अगर हम वर्ग की बात करते हैं तो ये चार वर्गों में होता है, ठीक है, चार वर्ग होते हैं इसके, चार वर्ग, ठीक है, ये चार वर्गों में होता है। अब कौन कौन से होते हैं चार वर्ग? चलो चार वर्ग देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं। तो भाई सबसे पहले हमारा क्या होता है, हम्म सबसे पहले कौन सा हुआ? चार वर्ग अगर है हमारे पास तो साइलोप्सिडा आ गया सबसे पहले। हाँ, क्या है? साइलोप्सिडा, ठीक है, पहला ये आ गया साइलोप्सिडा हमारे पास। दूसरा कौन सा आया वर्ग हमारे पास? हाँ, लाइकोप्सिडा आ गया दूसरा हमारे पास, लाइकोप्सिडा, ठीक है, ओके, लाइकोप्सिडा आ गया हमारे पास। तीसरा कौन सा वर्ग आता है हमारे पास? तीसरा हमारे पास आता है कौन सा? हम्म टेरोप्सिडा, ठीक है, Pteropsida, Pteropsida, okay. And lastly कौन सा आया हमारे पास? लास्टली हमारे पास आता है स्फिनो, स्फेनोप्सिडा, ठीक है, ये चार वर्ग हैं, ठीक है। अब ये जो सबसे पहला हमारे पास आता है कौन सा? साइलोप्सिडा। तो इसका एग्जाम्पल क्या है साइलोप्सिडा का? साइलो साइलोटम, ठीक है, ओके। ये क्या होते हैं? ये क्या होते हैं? ये जीवाश्म होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? जीवाश्म होते हैं, ठीक है। लेकिन ये क्या हो चुके हैं? ये विलुप्त हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो गए हैं, अब नहीं पाए जाते, ये पहले पाए जाते थे, इसी, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? जीवाश्म बोलते हैं, ठीक है। ये क्या हो चुके हैं? विलुप्त हो चुके हैं, ठीक है, विलुप्त हो गए हैं। और ये क्या होते हैं? सबसे पहले मिले थे, यानी कि हम कह सकते हैं ये सर्वप्रथम मिले थे। क्या मिले थे इनमें? जाइलम और फ्लोएम मिला था सबसे पहले, इन्हीं में देखा गया था, करेक्ट, ओके। अगर हम लाइकोप्सिडा की बात करते हैं, अब यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल क्या है हमारे पास? इसके एग्जाम्पल है भाई स्लेजिनेला, स्लेजिनेला, और दूसरा कौन सा है? और स्लेजिनेला, ठीक है, ओके। चलो अब आगे क्या देखते हैं, तीसरे नंबर का टेरोप्सिडा देखते हैं हम, ठीक है। अगर हम टेरोप्सिडा की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या आता है टेरोप्सिडा में? अरे इसको तो हम ब्रैकेट में रखना भूल ही गए बिल्कुल ही ना, सबको रख दिया था उसको भूल गए ब्रैकेट में रखना। चलो टेरोप्सिडा को अगर बात करते हैं तो अगर हम इसकी सेल वॉल की बात करते हैं, सेल वॉल यानी कि कोशिका भित्ति की बात करते हैं, हाँ कोशिका भित्ति की बात करते हैं यहाँ पर अगर हम इसकी, तो वो क्या होती है कोशिका भित्ति, इसकी सेल वॉल क्या होती है? बहुत कठोर होती है। हाँ क्या होगी? बहुत कठोर हो गई है ये, ठीक है। ये क्या हो गई? बहुत कठोर हो गई। कठोर क्यों हो गई है? क्योंकि ये किससे बनी हुई होती है? सिलिका से बनी हुई होती है, ठीक है। ये किससे बनी हुई है? सिलिका से बनी हुई है, ठीक है। अगर हम कभी बात करते हैं कि हमने कभी सुना है कि जंगलों में आग लग जाती है, हम्म, तो आ, कभी सोचा है कि उसके पीछे का रीजन क्या हो सकता है कि ठीक है अगर जंगलों में इतनी भारी भयंकर आग लग गई तो क्यों लगी है? सोचा है कभी आप लोगों ने? चलो ठीक है बता देते हैं इसका भी जवाब कि ये जो होते हैं ना टेरोप्सिडा, इनमें क्या होता है, इनकी जो लीव्स होती हैं, इनकी जो पत्तियां होती है वो इतनी कठोर होती हैं। क्यों होती है? क्योंकि वो सिलिका से बनी होती है। जब हवा चलती है तो क्या करते हैं वो एक दूसरे से टकराते हैं, जब टकराते हैं तो क्या हुआ, हल्का सा चिंगारी जैसा निकलता है। अगर वो चिंगारी किसी ड्राई पत्ती से या कहीं भी लग जाती है तो क्या होती है, आग लग जाती है। हम लोग सुनते हैं ना कितनी बार न्यूज में सुनते हैं कि भाई आज उस जंगल में आग लग गई है, आज उस जंगल में आग लग गई है, तो उसके पीछे का कहीं ना कहीं कारण ये भी है टेरोप्सिडा। ये हमारा विलन यहाँ पे बैठा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे इस चीज को याद रखना कि ये एक रीजन हो सकता है कि किसी जंगल में आग लग जाती है। ओके चलो अपना लास्ट है हमारे पास, ठीक है, इसको भी देख लेते हैं कि ये बेचारा हमसे क्या बोलना चाह रहा है, हम्म, फिर इसको वाइंड अप कर देंगे हम यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो है ये हमसे क्या कहना चाह रहा है भाई, अच्छा उससे पहले इसके एग्जाम्पल तो देख लो कि जो इसका एग्जाम्पल कौन सा है भाई। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो एडिएंटम, ठीक है, एडिएंटम इसका एग्जाम्पल हो गया। दूसरा क्या एग्जाम्पल हुआ इसका, ड्रायो, ड्रायोप्टेरिस, ठीक है, ये दो एग्जाम्पल इसके हो गए। हम्म, अब जो लास्ट वाला है ये कह रहा है प्लीज मेरे भी एग्जाम्पल लिख दो, मुझे भी कंप्लीट कर दो, क्यों कब से वेट करा रहे हो। तो चलो इसको भी यहाँ कंप्लीट कर देते हैं। तो ये हमसे कहना चाह रहा है कि इसका एग्जाम्पल क्या है, इक्विटस। ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या है, इक्विटस। और यहाँ पे क्या फेमस चीज होती है, क्या इसमें अलग सा नया सा कुछ है कि भाई इसमें क्या होती है, दीर्घ पर्ण होते हैं इसके अंदर। क्या होते हैं, दीर्घ पर्ण होते हैं, ये इसकी खास बात है। ओके, और इसी के साथ इक्विटस के साथ क्या हुआ, ये वाला टॉपिक हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। ठीक है, अब इसको वाइंड अप कर देते हैं यहाँ पे। ओके, तो भाई बड़े सिंपल सी लैंग्वेज में है कि ये जो पादप हैं, ठीक है, इनको आहा <laughs> ये जो है पादप, ठीक है, पादप जगत को हमने दो भागों में विभाजित किया था। ठीक है, एक आवृत बीजी और एक अनावृत बीजी। ठीक है, कौन से हो गए ये भाई, अनावृत, अनावृत बीजी। ठीक है, और दूसरे क्या बात करी थी हमने, आवृत बीजी, आवृत बीजी। ठीक है, अनावृत और आवृत बीजियों के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। ठीक है, अब ये दोनों कैसे हैं, ये अपने नाम से ही हमको बता देते हैं, कहते हैं भाई मेरा नाम ही मेरी पहचान है, है ना। अक्सर क्या होता है, हमारे नाम ही हमारी पहचान होती है ना। अगर एक बच्चा अच्छा है पढ़ने में तो टीचर क्या है उसे अच्छे बच्चे के नाम से, अरे ये बच्चा राहुल है ना, देखो ये राहुल पढ़ने में कितना अच्छा है, अच्छा ये बच्चा ऐसा है ना तो ये बच्चा पढ़ने में कितना वैसा है, ये बच्चा एवरेज है। तो क्या टीचर्स के ऐसे ही होता है ना। हाँ, तो हमारे नाम से हमारी पहचान हो जाती है कि हाँ ये बच्चा अच्छा है और ये बच्चा थोड़ा सा शैतान है। हम्म, तो वैसे ये पौधे क्या है, अपने नाम से अपनी पहचान बता रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि भाई अनावृत, यानी कि इनके जो बीज हैं, हम्म, इनके जो बीज हैं उनमें क्या है, आवरण मौजूद नहीं है। ठीक है, उनमें क्या है, आवरण नहीं है, जिसका मतलब क्या है कि भाई इसका जो बीज है ना, इसके बाहर कोई भी इसका सिक्योरिटी गार्ड नहीं है, मतलब कुछ भी ढकने के लिए इनके पास नहीं है। हम्म, यानी कि इनके बीज कैसे होते हैं, नग्न होते हैं। ठीक है, नेकेड होते हैं। ठीक है, ओके, नग्न बीज है इनके। ठीक, और यहाँ पे क्या है, ये कह रहे हैं भाई मैं तो फूलों वाला पौधा हूँ, मेरे पास तो फूल है। हम्म, ठीक है, ये क्या है, ये पुष्प वाले पौधे होते हैं। ठीक है, और जो इनका आवरण होता है वो क्या होता है, ढका हुआ होता है। ठीक है, इनका आवरण क्या है, ढका हुआ है। यानी कि अगर हम आ, आम की बात करते हैं, जो सबसे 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 ज्यादा सिंपल और इजी एग्जाम्पल है, अगर हम अपने आम को देखते हैं कैसा होता है हमारा आम, ठीक है, अरे थोड़ा केला सा बन गया भाई, लो अभी ठीक बन गया, ठीक है। ये अपना आम है, ठीक। इस आम के अंदर क्या होता है भाई, गुठली होती है ना, है ना, यानी कि गुठली क्या है, इसका बीज है। और ये जो बाहर पल्पी एरिया होता है ये क्या होता है, इसका आवरण होता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, इसका जो बीज है किसी आवरण से ढका हुआ होता है, ठीक है। तो ये क्या है, बीज वाले पौधे हैं जिसमें आवरण मौजूद है। और ये क्या है, यहाँ पर इनके बीज वाले तो हैं लेकिन यहाँ पर आवरण मौजूद नहीं होता है, कोई कवरिंग नहीं होती है। हम्म, तो चलते हैं आगे और जल्दी से तो इनमें थोड़ा सा अंतर देख लेते हैं कि ये क्या अंतर है इनके बीच। हम्म, तो भाई अनावृत बीजी एक तरफ तो ये आ गए हैं और एक तरफ है आवृत बीजी, ठीक है, ओके। लो भाई दोनों के बीच में हमने एलओसी भी बना दी है, ये मेरा घर ये तेरा घर, अब इनके घरों में कोई नहीं घुसेगा, ठीक है। तो अगर हम इन अनावृत बीजियों के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, जो बीज होते हैं, ठीक है, वो कैसे होते हैं, गैर पुष्प वाले होते हैं, ठीक है। वो क्या है, पुष्प, गैर पुष्प वाले पौधों से बने होते हैं, बने होते हैं, ठीक है, ओके, चलो ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ क्या होते हैं, इनका जो उत्पादन होता है बीजों का, बीजों का जो उत्पादन हो रहा है वो कैसे हो रहा है, फूलों वाले पौधों से हो रहा है, ठीक है, फूलों वाले पौधों से, ठीक है, ओके जी, ठीक है, एग्री कर गए हैं। अब यहाँ पर क्या होता है भाई कि ये जो बीज हैं, ठीक है, अगर हम बीज की बात करते हैं तो क्या है, नेकेड है, यानी कि क्या है, ये नग्न है, किसी भी चीज से नहीं ढके हुए, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ बात करते हैं तो यहाँ क्या होता है, यहाँ पर जो बीज होता है, हम्म, वो अंडाशय, जो अंडाशय होता है उसके अंदर संलग्न होता है, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, संलग्न होता है, ठीक है। यहां तक क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं, गाड़ी फटाफट बढ़ाते हैं अपनी आगे। ओके जी, अब यहाँ पर जो जीवन चक्र होता है, अगर हम जीवन चक्र की बात करते हैं, ठीक है, इसकी लाइफ साइकिल, जीवन चक्र की बात करते हैं तो ये क्या होते हैं भाई, मौसमी होते हैं, ठीक है, ये मौसम की तरह बदल जाते हैं, ठीक है। वो मौसमी से वो गाना याद आ गया, मौसम की तरह तुम तो बदल तो ना जाओगे, है ना, ठीक है। चलो अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये सदाबहार होते हैं, सदाबहार, ठीक है, ये क्या होते हैं, ये सदाबहार होते हैं, ठीक है, ओके। एक और चीज यहाँ पे जो दोनों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या कि भाई ये जो बीज होते हैं, ये जो बीज हैं वो क्या हैं, बिना आवरण के हैं, बिना आवरण के, ठीक है। और इसके जो बीज हैं वो क्या हैं, इसके जो बीज हैं वो क्या है, आवरण से ढके हुए, आवरण से ढके हुए, ठीक है। यहां तक ऑल क्लियर? यहां से क्लियर नहीं करना है, यहां पे क्लियर करना है कि यहां डाउट नहीं होना चाहिए। समझ में आया? चलो, मुझे लगता नहीं कि इसमें कोई डाउट होगा आपको। हम्म, अच्छे बच्चे हो, ठीक है, लेकिन चैटिंग में ध्यान मत दो, यहां पे ध्यान दो। हम्म, चलो अब क्या है, अनावृत बीजियों की बात करते हैं, यानी कि जिम्नोस्पर्म्स की बात करते हैं हम, ऐसे ही दिखते हैं ना। हम्म, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भाई अनावृत बीजी के अंतर्गत कौन से पौधे आते हैं। हम्म, अगर यहाँ पर हम बात करते हैं कि यहाँ पर जो पौधे आते हैं तो जिनमें क्या होता है कि बीज तो होते हैं, हम्म, इनमें बीज तो होते हैं, बीज तो होते हैं, ठीक है, लेकिन क्या होता है, बीज तो यहाँ पर हैं लेकिन वो क्या होते हैं, पौधों पे लगे हुए होते हैं। हम्म, देखो लगे हुए हैं ना, पौधों पर लगे होते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि भाई जो बीजांड अथवा उनसे विकसित क्या बीज, बीजांड अथवा उनसे विकसित, उनसे विकसित क्या बीज, जो बीज होते हैं, फल भित्ति जो होती है ना उससे बंद नहीं होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, बीज फल भित्ति से बंद नहीं होते हैं, फल भित्ति से बंद नहीं होते हैं, ठीक है। आगे क्रॉस लगा देती हूँ, ठीक है। अब जब ये फल भित्ति से आ, मतलब ढके हुए नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर क्या है, अंडाशय नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे है ना, इसका मतलब यहाँ पर क्या, अंडाशय की, अंडाशय का अभाव है, अंडाशय का अभाव है यहाँ पर, ठीक है, अभाव है। अरे भाई जब यहाँ पे अंडाशय का अभाव है तो इसका मतलब तो सिंपल है कि यहाँ पे फल ही नहीं बनेगा, है ना। इसका मतलब यहाँ पर जो फल है वो नहीं बनेगा, करेक्ट, ओके। चलो अब अगर हम इसका अगर हम साइकस की बात करते हैं, चलो हम किसकी बात कर रहे हैं, साइकस। हम बात करते हैं चलो साइकस की। तो भाई गिंगो बाइलोना, हाँ गिंगो बाइलोना, गिंगो बाइलोना और सिकुआ, हाँ और सिकुआ, सिकुआ, ठीक है। ये जो पौधे होते हैं, ये क्या, ये जो पौधे हैं, इन पौधों को क्या कहते हैं हम? जीवाश्म कहते हैं। क्या कहते हैं इन पौधों को? जीवाश्म, ठीक है। जीवित, जीवित जीवाश्म, जीवित जीवाश्म क्यों कहते हैं ये भी बता दो। इनको जीवित जीवाश्म क्यों कहते हैं? जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ। क्यों नहीं बता रहे हो? चैटिंग मत करो, इधर ध्यान दो। हम्म, क्यों कहते हैं इनको जीवित जीवाश्म? फटाफट जल्दी जल्दी कमेंट्स में बताओ, देखते हैं कौन पहले बताता है। तो ठीक है, जिनको मालूम है वो कमेंट में लिखो, जिनको नहीं पता है उनको मैं बताती हूँ कि भाई इसलिए कहते हैं क्योंकि ये क्या होते हैं, कम संख्या में, कम संख्या में पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक, ओके जी, ठीक है, मान लिया हमने। लेकिन अगर हम सबसे अधिक ऊंचाई वाले पेड़ की बात करते हैं, ठीक है, अनावृत बीजियों में सबसे अधिक ऊंचाई, सबसे अधिक ऊंचाई वाला जो पेड़ है कौन सा है वो? सीकुआ, ठीक है, सीकुआ, ओके। कहां पर है ये सीकुआ? कौन बताएगा कमेंट में, बताओ कहां पर है ये सीकुआ? बताओ बताओ जल्दी बताओ। हम्म, कहां पर है ये? ये है भाई कैलिफोर्निया, हम्म, कैलिफोर्निया, ठीक है। अब कैलिफोर्निया में कहाँ है? हाँ, तो ये भाई कैलिफोर्निया के रेडवुड पार्क में, ठीक है, ये आपको मिलेगा कैलिफोर्निया के रेडवुड पार्क, रेडवुड पार्क में। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? और डाउट है तो भाई क्या करना है आपको, Doubtnut ही करना है, क्योंकि यही से होगा। हम्म, क्योंकि हम आपको यही मिलेंगे ना, कहीं नहीं जाना है आपको, डाउट है तो यहीं पे आना है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है, ये रेडवुड पार्क में हमको मिल गया। अब इसके लक्षण देख लेते हैं भाई, इसके लक्षण क्या क्या है। आ, लक्षणों की अगर हम बात करते हैं, हम्म, अगर हम इनके लक्षण देखते हैं, ठीक है, तो लक्षण की अगर हम बात करें तो ये क्या होते हैं भाई, ये काष्ठीय होते हैं, है ना, और बहुवर्षीय होते हैं। ये क्या है, काष्ठीय, काष्ठीय है और बहुवर्षीय। ठीक है, अब इनकी अगर मुख्य पौधे की बात करते हैं, इनकी अगर मुख्य पौधे की बात कर रहे हैं, मुख्य पौधा, तो मुख्य पौधा क्या है, बीजाणुद्भिद है इसका। ठीक है, बीजाणुद्भिद। ठीक है, चलो जी ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर जाइलम ऊतक की बात करते हैं कि भाई जो जाइलम ऊतक है उसमें जो वाहिनियां हैं, ठीक है, जाइलम ऊतक, जाइलम ऊतक की अगर बात करते हैं तो इसमें जो वाहिनियां हैं, ठीक है, और अगर हम फ्लोएम की बात करते हैं, जाइलम ऊतक में तो वाहिनियां हैं, और अगर हम फ्लोएम की बात करते हैं, फ्लोएम, तो फ्लोएम में क्या है भाई, सहकोशिकाएं हैं। ठीक है, क्या है, सहकोशिकाएं, सहकोशिकाएं, ओके, ठीक है। अब यहां पर एक और चीज आती है कि अगर हम किसकी बात करते हैं, हम्म, क्रियाशील महाबीजाणु की बात करते हैं, क्रियाशील महाबीजाणु, इसकी बात करते हैं। हम्म, तो क्रियाशील महाबीजाणु में क्या है, क्या है ये, हाँ, तो भाई यहां पर क्या होता है, इस क्रियाशील महाबीजाणु के जो विभाजन होता है, ठीक है, इसका जो विभाजन है, ठीक है, विभाजन और वृद्धि, विभाजन और वृद्धि, ठीक है, इसमें क्या होता है, इसके विभाजन और वृद्धि में क्या हो रहा है, सदा युग्मकोद्भिद, युग्मकोद्भिद, ठीक है, अथवा भ्रूण कोश, अथवा भ्रूण कोश बनता है, ठीक है। इसमें जो क्रियाशील महाबीजाणु के विभाजन और वृद्धि में क्या होता है, सदा युग्मकोद्भिद अथवा भ्रूण कोश बनता है, ठीक है। यहां तक क्लियर है? हम्म, कि भाई ये काष्ठीय और बहुवर्षीय होते हैं, ठीक है। मुख्य पौधा बीजाणुद्भिद होता है इसका, जाइलम ऊतक में वाहिनियां होती हैं और फ्लोएम में क्या सहकोशिकाएं होती हैं, और इसके क्रियाशील महाबीजाणु के विभाजन और वृद्धि में क्या होता है, हमेशा युग्मकोद्भिद अथवा भ्रूणकोश बनता है। हम्म, ठीक है। चलो अब इसका क्या है, अब इसके हम क्या देखते हैं, थोड़ा सा इसका महत्व देख लेते हैं, ठीक है, यानी कि इसकी इंपॉर्टेंस की अगर हम बात करें तो, महत्व की अगर बात करते हैं हम कि इसका महत्व क्या है, तो भाई सबसे पहला महत्व तो यही है, हमने बात करी सजावट, हम्म, सजावट के रूप में, सजावट के रूप में काम आ गया, ठीक है, जैसे कि पाइनस हो गया इसका एग्जाम्पल, हाँ पाइनस, ठीक है। दूसरा गिंगो, गिंगो, ठीक है, एक्सेट्रा, ठीक है। अब अगर दूसरे की बात करते हैं, दूसरा इसका देखें हम भाई इंपॉर्टेंस क्या है, तो अगर हम भोजन की बात करते हैं, अगर हम यहाँ पे भोजन की बात करते हैं तो घेमिया नाम है एक का, ठीक है, घेमिया, ठीक है। इससे क्या होता है, मंड प्राप्त होता है इससे, ठीक है, स्टार्च, मंड प्राप्त होता है, ठीक है। हम्म, अगला महत्व क्या है इसका, ये तो दूसरा हो गया, ठीक। अगर हम थर्ड इंपॉर्टेंस की बात करते हैं, थर्ड इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो भाई इससे कागज बनता है, हम्म, कागज, ठीक। अगला क्या हो गया इसमें, अगर हम नेक्स्ट देखें फोर्थ, तो फर्नीचर की लकड़ी में भी ये इस्तेमाल होता है, हाँ फर्नीचर की लकड़ी, ठीक है। और लास्ट में एक सबसे सबसे अच्छा यूज भी होता है इसका, औषधि में इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगर हम इसके एक और की बात करें तो औषधि में, फिफ्थ औषधि, औषधि के रूप में, ठीक है, ये इसका महत्व है। ओके, इसके लिए कोई डाउट नहीं है ना? हम्म, ये क्या है, देखो सजावट के रूप में काम आ रहा है, भोजन के रूप में आ रहा है, औषधि के रूप में आ रहा है, कागज बन रहा है और फर्नीचर की लकड़ी भी। तो इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट पांच चीजें इसके जो है महत्व है, ठीक है ना। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम आवृत बीजी यानी कि फूल वाले पौधों के बारे में, ठीक है। तो इनके बारे में बात करें तो ये क्या होते हैं, जो आवृत बीजी होते हैं ये पुष्पी पौधे होते हैं। हम्म, ये क्या होते हैं, पुष्पी पौधे, ठीक है। ये पुष्पी पौधे होते हैं या इनको क्या बोलते हैं, एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं, ठीक है। ओके जी, ठीक है, पुष्पी पौधे हो गए ये। अब यहाँ पे क्या होता है, जो परागण होता है, परागकण, यहाँ परागकण तथा जो बीजांड होता है, यहाँ पर परागकण और बीजांड, ये क्या होते हैं, ये विशिष्ट रचना में, यहाँ क्या होती है, विशिष्ट रचना होती है, ठीक है, यानी कि स्पेशल स्ट्रक्चर होता है यहाँ पे, विशिष्ट रचना के रूप में विकसित होते हैं, रूप में विकसित होते हैं, होते हैं, ठीक है। ये जो स्पेशल स्ट्रक्चर यहाँ पे ये जिसमें डेवलप होता है उसको क्या बोलते हैं हम, हम्म यहाँ जो स्पेशल स्ट्रक्चर बन रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, पुष्प बोलेंगे, फूल बोलेंगे, फ्लावर बोलेंगे, ठीक है, फ्लावर, ओके, ठीक है। पुष्प बोलो, फूल बोलो, फ्लावर बोलो। जिनमें क्या होता है, इनमें क्या हो रहा है भाई, इनमें क्या हो रहा है, इन पुष्पों में जो इनमें बीज हैं, अगर हम यहाँ बीज की बात करते हैं तो इनमें जो बीज हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, फल के अंदर होते हैं। हम्म वो क्या हो रहे हैं, फल के अंदर हैं, ठीक है। ये क्या है, फल के अंदर है इनके जो बीज हैं, ठीक है। स्पेशल जो स्ट्रक्चर है उसको क्या बोला, फूल, और यहाँ पर जो बीज है वो कहाँ है, फल के अंदर है, ठीक है, ओके जी, ठीक है। और एक और चीज कि भाई इनको द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री के नाम से, द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री जो है में विभाजित किया जाता है, ठीक है, या विभक्त करते हैं, ठीक है, ओके जी। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या बोलेंगे हम, द्विबीजपत्री, द्विबीजपत्री, और दूसरा क्या है, एक बीजपत्री, ठीक है।
इसमें क्या करते हैं, विभक्त करते हैं। क्लियर यहाँ तक? हाँ, ये क्या होता है, पुष्पी पौधे होते हैं। परागकण और बीजांड जो है एक स्पेशल स्ट्रक्चर बनाता है जिसको हमने फ्लावर कहा, पुष्प कहा, ठीक है। अब यहाँ जो बीज होते हैं वो फल के अंदर होते हैं। इसको द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री में विभक्त किया जाता है। ये क्या है, इसके कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, इसके लक्षण देख लेते हैं, है ना। ठीक है, लक्षण क्या होता है, कैरेक्टर्स हम कहते हैं ना कि हाँ इसके लक्षण कैसे हैं। हम्म, तो इसके भी लक्षण देख लेते हैं कि हम इसके लक्षण कैसे हैं, ठीक है। तभी तो ये हमें बताएगा कि भाई ये क्या कहना चाह रहा है हमसे। हाँ, अगर हम सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं इसके ऊतक तंत्र की, ऊतक तंत्र की बात करें तो वो क्या होता है, इसका ऊतक तंत्र पूर्ण विकसित होता है, मतलब फुल्ली डेवलप होता है। हम्म, पूर्ण विकसित होता है, ठीक है, होता है, ठीक है। अब अगर इसका दूसरा कैरेक्टर देखते हैं तो दूसरा कैरेक्टर कह रहा है भाई कि जो इसके पुष्प और फल होते हैं, इसके जो है पुष्प और फल, ठीक है, बनते हैं इसमें, पुष्प और फल बनते हैं इसमें, ठीक है। चलो जी ठीक है, तीसरा देखते हैं इसका स्पेशल कैरेक्टर क्या है। तो तीसरा ये हमसे कहना चाह रहा है भाई कि जनन के लिए क्या होता है, जनन के लिए इन पौधों पर, ठीक है, जनन के लिए इन पौधों पर क्या होता है, पुष्प होते हैं, ठीक है। जनन के लिए इन पौधों पर क्या हो रहे हैं, पुष्प उत्पन्न हो रहे हैं। हमने, ठीक है, आप आगे चल के अगली मतलब ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे आप इनके बारे में, ठीक है, पुष्पी पादपों के बारे में, तो यहाँ पे वहां पे जो है अनावृत बीजी और आवृत बीजी दोनों के बारे में पढ़ोगे, ठीक है। हम्म, तो इतना इतना टेंशन लेने वाली कोई चीजें नहीं है, ठीक है, आराम से पढ़ो, अच्छा पढ़ो, ठीक है। हम्म, तो जनन के लिए यहाँ क्या होता है, पुष्प होते हैं, क्योंकि पुष्प में क्या हो, नर और मादा भाग दोनों होते हैं। किसी किसी पुष्प में सिर्फ नर भाग हो गया, किसी किसी में सिर्फ मादा हो गई, हम्म, और किसी किसी में दोनों ही होते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि भाई अब यहाँ अगर इसके मुख्य पौधे की बात करते हैं, हम्म, इसके मुख्य पौधे की बात करते हैं, मुख्य पौधा, तो इसका मुख्य पौधा क्या है भाई, बीजाणु उद्भिद, ठीक है। मुख्य पौधा क्या हो गया इसका, बीजाणु उद्भिद हो गया है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? हाँ, ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसका वर्गीकरण देखते हैं। बहुत सिंपल सिंपल चीजें हैं, मुझे पता है थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा बिकॉज कोई एनिमेशन नहीं है, कोई मतलब डायग्राम्स नहीं है, इमेज नहीं है, पर जो थ्योरी वाला पोर्शन होता है ना, यकीन मानो स्कोरिंग मार्क्स होता है बहुत ज्यादा। ये चैप्टर ऐसा है ना कि आप बहुत आसानी से बहुत अच्छे से ना मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ट्रस्ट मी, ठीक है। तो इसलिए जो ये जो टेक्स्ट वाले ज्यादा होते हैं ना, ये जो है थ्योरी वाला पोर्शन अच्छे से याद किया करो, क्योंकि डायग्राम में क्या होता है कभी-कभी हम भूल जाते हैं, उसकी लेबलिंग भूल जाते हैं, नाम भूल जाते हैं, कितनी लेयर्स हैं, क्या है, लेकिन जो थ्योरी है ना ये हमेशा याद रहेगी। तो इसीलिए बेस्ट पार्ट होता है कि आप थ्योरी को एकदम अच्छे से याद कर लो, समझ लो, ठीक है। चलो अब इसको, इसके वर्गीकरण को देखते हैं, वर्गीकरण की बात करते हैं, ठीक है। अगर हम इसकी वर्गीकरण की बात करते हैं तो ये भाई डाइकोटिलिडोनी और मोनोकोटिलिडोनी दोनों दो चीजें होती हैं इसमें। हाँ, पहली हो गई हमारी डाई कोटिलिडोनी, ठीक है। दूसरा क्या हुआ, मोनोकोटिलिडोनी, ठीक है। ये होता है इसका वर्गीकरण। हम्म, मतलब डाई मतलब एक, नहीं डाई मतलब दो और मोनो मतलब एक, गलती हो गई, ठीक है। चलो ओके, वर्गीकरण में ये आता है, ठीक है। ओके, वो तो हमने अभी पहले भी बात कर ली थी कि जो है ये एक बीज पत्री और द्विबीज पत्री होती है, तो वही तो होता है ये डाइकोटिलिडोनी और क्या बोलते हैं मोनोकोटिलिडोनी, एक एक बीज पत्री और द्विबीज पत्री। हम्म, ठीक है। चलो अब जो बीजीय पौधे होते हैं, अगर हम बीजीय पौधों की बात करते हैं तो उनका जो वर्गीकरण होता है, आगे देखते हैं। यहाँ आवृत बीजीय जो बीजीय पौधे हैं, बीजीय पौधे जो हैं इनका जो वर्गीकरण है, इनका वर्गीकरण जो साइंटिफिक जो बेसिस है, ठीक है, जिसके हिसाब से किया जाता है, जो लक्षण है, ठीक है, उन लक्षण के बेसिस पे किया जाता है। तो तीन लक्षण है, आओ चलो उन तीन लक्षणों को फटाफट देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला हो गया अपना कृत्रिम, ठीक है, कृत्रिम क्या पद्धति, ठीक है, कृत्रिम पद्धति जिसको हम क्या बोलते हैं, हाँ, आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल सिस्टम, ठीक है, ओके। दूसरा देखते हैं, दूसरा क्या है भाई, प्राकृतिक पद्धति, ठीक है, यानी कि नेचुरल सिस्टम, ठीक है, और तीसरा क्या हो गया, जातीय वृत्तीय, ठीक है, जातीय वृत्तीय पद्धति, ठीक है, यानी कि इसको क्या बोलेंगे हम, फाइलोजेनेटिक, फाइलोजेनेटिक सिस्टम, ठीक है। तो इन तीन बेसिस पे क्या होता है, ये जो बीजीय पौधे हो, पौधे होते हैं इनका वर्गीकरण किया जाता है, ठीक है। चलो थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है। अगर हम कृत्रिम पद्धति की बात करते हैं तो भाई इसमें क्या होता है, इसमें जो पौधे होते हैं ना, इसमें जो पौधे होते हैं उनको एक या दो आकृति की आकारिकी के आधार पर, यानी कि इन पौधों को ए, इसकी शेप देख के, ठीक है, एक या दो, एक या हम्म, दो आकारिकी के आधार पर, ठीक है, इसको वर्गीकृत किया जाता है। इसमें एग्जाम्पल क्या आते हैं, हाँ इसमें एग्जाम्पल आते हैं आपके, अगर हम बात करें वृक्ष आ गए इसमें, हम्म वृक्ष आ जाते हैं, झाड़ियां आ जाती हैं, झाड़ियां और छोटी झाड़ियां, छोटी झाड़ियां, ठीक है, और क्या आ गया, शाक, ये इसमें आ जाता है। हम्म अब अगर हम प्राकृतिक पद्धति की बात करते हैं, ठीक है, या नेचुरल सिस्टम की बात करते हैं, तो इसमें क्या होता है, भारत के बड़े बड़े जो हर्बेरियम है उसके आधार पर होता है, ठीक है, किसके, भारत के बड़े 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 क्या, हर्बेरियम, हर्बेरियम, ठीक है, इनके आधार पर क्या है, इसके आधार पर ये टोटली टोटली क्या है, बेस्ड है, ठीक है, ये जो अपना प्राकृतिक पद्धति है, ठीक है। लेकिन अगर हम जातीय वृत्तीय की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है भाई कि यहाँ पर क्या हो रहा है, विकास होता है, ठीक है, विकास तथा जनन, ठीक है, विकास तथा जनन के गुणों के आधार पर, गुणों के आधार पर, ठीक है, इसको वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है, क्लियर यहां तक। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी यहाँ पे खत्म हो जाता है।
फाइनली ठीक है, इसको बाइंड अप करेंगे हम। और उम्मीद करती हूँ कि इसको बहुत आशा, आसान से शब्दों में मैंने समझाने की कोशिश करी है और आपको समझ में भी आया होगा। इतना कोई टफ चैप्टर नहीं है, मार्क्स स्कोरिंग चैप्टर है, तो इसलिए प्लीज रिक्वेस्ट है, ये जो पार्ट है ना इसके बहुत इजी पार्ट है, ठीक है, बहुत कॉमन सी चीजें हैं, इनको याद कर लोगे ना बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। और, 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 और जो बच्चे आज हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं उनको यहाँ समझने में परेशानी हुई हो तो प्लीज जो प्रीवियस लिंक है वीडियोस के उनको जाके देखो, समझो, आपको पूरे तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपको अच्छा लगा कि हाँ अच्छे से समझाया है, आपकी समझ में आया है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, ताको, ताकि आपको क्या है नोटिफिकेशंस मिलते रहे, है ना। तभी तो फिर आपको पता चलेगा ना कि अच्छा हाँ आज क्लास है, आज हमको आना है, है ना। तो बच्चा लोग मैं चलती हूँ, हम्म, बोल रहे होगे मैम ने पका दिया आज, हम्म, तो कोई बात नहीं, चलो थोड़ी देर की बात थी, एडजस्ट कर लिया आप लोगों ने, ठीक है। तो बच्चा लोग जाती हूँ और जल्दी से आती हूँ अपने नए टॉपिक के साथ। हाँ, तब तक के लिए आप लोग खुश रहिए, अच्छे से रहिए, मजे करिए और खूब सारी पढ़ाई करिए, ठीक है। तो टाटा बाय बाय, मिलते हैं अगली क्लास में।